हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। UPSC प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए यह सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें अभी जो कवर किया जा रहा है polity का लेक्चर फोर है। इसमें अभी तक इसके polity के तीन लेक्चर ऑलरेडी कंप्लीट किए जा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो polity की इसमें प्लेलिस्ट है, वहाँ जाके आप इनके आगे के तीन लेक्चर को देख सकते हैं। अभी आज का जो हमारा टॉपिक है, टॉपिक के संदर्भ में देखा जाए तो आपको एक तरीके से इसकी एक रूपरेखा को बता देते हैं कि इसमें लेक्चर फर्स्ट के अंतर्गत जो आपका कवर किया गया है टॉपिक वो आता है संविधान के भाग, संविधान के अनुच्छेद, संविधान की अनुसूची और संविधान के विदेशी स्रोत, तो इसको कवर किया गया। लेक्चर सेकंड के अंतर्गत आपकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, संविधान का निर्माण, समितियाँ, प्रमुख कार्यप्रणालियों के बारे में कवर किया गया, ये आपका दूसरा लेक्चर रहा। तीसरे लेक्चर के अंतर्गत आपका जो कवर किया गया है उसके अंतर्गत आपकी संविधान की प्रस्तावना, संविधान के संघ एवं राज्य क्षेत्र, नागरिकता, मूल अधिकार जो भी आर्टिकल बारह से पैंतीस तक आते हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्व छत्तीस से इक्यावन में, मौलिक कर्तव्य जो कि इक्यावन ए से इक्यावन के तक में रहे हैं उसके अंतर्गत जो कवर किए गए हैं वह लेक्चर तीसरे के अंतर्गत आपके कवर किए। आज का जो हमारा लेक्चर है वह लेक्चर पाँच है, जो कि आपके राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, महान्यायवादी, संसद, उच्चतम न्यायालय, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक इत्यादि के बारे में चर्चा करता है। क्योंकि इसको जो जिस तरीके से कवर किया जा रहा है वो एक प्रारूपित है, क्योंकि इसमें आपके पहले एक इंट्रो जनरल इंट्रोडक्शन में संविधान के संदर्भ में जो जो टॉपिक आते हैं उनको कवर किया गया। ये संविधान से रिलेटेड जो भी उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, विशेषताएं, निर्माण कार्यप्रणाली को कवर किया गया सेकंड में। तीसरे में आपकी संविधान की प्रस्तावना के साथ आपके आर्टिकल एक से लगा के आपके इक्यावन ए तक के आर्टिकल को के तक के आर्टिकल को कवर किया गया, जो कि आपका एक मेजर सेक्शन है जिसमें भाग एक, भाग दो, भाग तीन, भाग चार और भाग चार ए को एक साथ में कवर किया गया। अब आता है हमारा जो अध्याय, मतलब कि जो चैप्टर इसमें हमारा जो लेक्चर है वह फोर है, जिसके अंतर्गत आपके भाग पाँच को कवर किया जा रहा है। क्योंकि भाग पाँच और भाग छः जो है वह जो भाग पाँच है वह संघ से रिलेटेड है, जिसमें संघ से रिलेटेड जो भी आपके मेजर आते हैं, जैसे कि आपके अध्याय एक के अंतर्गत इसमें कार्यपालिका है, जिसके अंतर्गत राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, महान्यायवादी, सरकारी कार्य का संचालन होता है। इसी तरीके से जो अध्याय दो है वह संसद के अंतर्गत आता है, जिसमें संसद का वर्णन किया गया है। अध्याय तीन के अंतर्गत आपकी संसद की विधायी शक्तियां दी गई हैं। अध्याय चार में संघ की न्यायपालिका के बारे में वर्णन किया गया है, खासतौर पे सुप्रीम कोर्ट के बारे में। और आपकी जो इस तरीके से जो आपका दूसरा पार्ट, पार्ट सिक्स रहेगा, जो राज्य से संबंधित होता है, जिसमें राज्य की कार्यपालिका, राज्य की विधायिका, राज्य की जो राष्ट्रपति की जो विधायी शक्तियाँ होती हैं, राज्यपाल की विधायी शक्तियाँ उनके बारे में, अध्यादेश जारी करने की शक्तियाँ राज्यपाल के संदर्भ में जो भी रहेंगी राज्य के स्तर पर, सब वहाँ पर राज्य की न्यायपालिका होगी और अधीनस्थ न्यायालय भी उसके अंतर्गत आएंगे और जो राज्यों में महाधिवक्ता होते हैं उनसे रिलेटेड होंगे। अभी आपके केंद्र में जो आती है वह भारत के महानियंत्रक एवं लेखा परीक्षक होते हैं। तो इसके अंतर्गत ये आपके मेजर टॉपिक हैं। तो आपके भाग पाँच के अंतर्गत जो polity का मेन सेक्शन होता है उसको आज कवर किया जा रहा है, जिसमें इस सभी इस सेक्शन के अंतर्गत जो इसके तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, साथ ही साथ आपके जो महान्यायवादी हो उनके बारे में भी और भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में भी इसके अंतर्गत कवर कर रहे हैं, जो कि आपके भाग पाँच के अंतर्गत आर्टिकल बावन से लगा के एक तरीके से बावन से लगा के ये आपका एक सौ इक्यावन तक है, मतलब कि टोटल आपके हंड्रेड के आसपास आर्टिकल इसमें कवर किए जाएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं एक एक करके, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे राष्ट्रपति के बारे में। राष्ट्रपति के बारे में पढ़ें तो राष्ट्रपति का जो संबंध है इसमें अनुच्छेद बावन से अठहत्तर में राष्ट्रपति से संबंधित है, जिसमें राष्ट्रपति के संदर्भ में इनकी सबसे पहले बताया जाए तो संघ की इनका जो आ, मतलब अनुच्छेद बावन के अंतर्गत राष्ट्रपति के पद का उल्लेख किया गया, जो कि संवैधानिक प्रमुख होता है, यह नाममात्र की कार्यपालिका होती है और देश का प्रथम नागरिक भी होता है। तो भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में कौन कौन सी बातें सही हैं? पहला तो एक कि संवैधानिक प्रमुख होते हैं, दूसरा एक कि नाम मात्र की कार्यपालिका होती है और देश के प्रथम नागरिक होते हैं। राष्ट्रपति बनने के लिए योग्यता के बारे में बात की जाए तो उसमें सबसे पहले आता है कि भारत का नागरिक होना चाहिए, न्यूनतम पैंतीस वर्ष की आयु का हो, लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता रखते हो, लाभ का पद धारण ना करता हो, जिसमें संघ सरकार में अथवा किसी राज्य सरकार में अथवा किसी स्थानीय प्राधिकरण में अथवा किसी सार्वजनिक प्राधिकरण में हो। तो ये आप राष्ट्रपति बनने के लिए कौन कौन सी योग्यताएं होनी चाहिए? पहला तो ये कि भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता हो। तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए क्या होना चाहिए? उसे पच्चीस वर्ष की आयु पूरी होनी चाहिए। तो इस तरीके की जो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो प्रावधान दिए जाते हैं वो योग्यताएं रखते हो तभी वह राष्ट्रपति बनने के लिए योग्य होंगे। लाभ का पद धारण ना करता हो, जैसे कि या फिर किसी संघ सरकार हुई या फिर कोई राज्य सरकार हुई या स्थानीय प्राधिकरण या किसी सार्वजनिक प्राधिकरण में वो कार्य नहीं करता हो, अगर करता भी है तो उन्हें उस पद से इस्तीफा देना होगा, तभी वह राष्ट्रपति बनने के योग्य होंगे। तो ये राष्ट्रपति बनने के लिए प्रमुख योग्यता है। अब आता है राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवन के अंतर्गत राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित प्रावधान दिए गए, जिसमें आता है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं बल्कि एक निर्वाचन मंडल के सदस्यों द्वारा होता है और उसका निर्वाचन किया जाता है। तो इसके अंतर्गत ये होता है।
इनमें निम्न लोग जो होते हैं वह शामिल होते हैं। जैसे पहले आते हैं कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, केंद्र शासित प्रदेशों दिल्ली और पुदुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य इसके अंतर्गत आते हैं। तो इसमें कौन कौन से लोग शामिल होते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में? मतलब कि संसद के जो दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचित सदस्य होंगे, राज्य विधानसभा के इसमें निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे और आपके केंद्र शासित प्रदेशों जिनमें दिल्ली व पुदुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसके अंतर्गत शामिल होंगे। तो ये जो आपके राष्ट्रपति के निर्वाचन में ये प्रमुख सदस्य इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। अब आता है कि राज्य विधानसभाओं तथा संसद के प्रत्येक सदन में मतों की संख्या निम्न प्रकार से निर्धारित होती है। जैसे कि एक विधायक के मत के मूल्य की बात की जाए तो एक विधायक के मत का मूल्य जो होता है वह राज्य की कुल जनसंख्या बटे राज्य में विधानसभा के निर्वाचित सदस्य के की कुल संख्या इंटू वन अपॉन थाउजेंड होता है। तो इस तरीके से एक विधायक के मत का मूल्य होता है। और एक संसद सदस्य के मतों के मूल्य के बारे में बात की जाए तो सभी राज्यों के विधायकों के मतों की कुल मूल्य बटे कुल संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल संख्या होती है, इसके अंतर्गत आता है। तो इस तरीके से इसमें मतों का निर्धारण होता है। जब राष्ट्रपति का चुनाव होता है तो इसमें इस तरीके के मतों का निर्धारण की प्रक्रिया देखी जाती है। जब आपका क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो इस तरीके का ये फॉर्मूला भी डायरेक्ट दे दिया जाता है। अब आता है नेक्स्ट इसके अंतर्गत कि राष्ट्रपति के चुनाव की जो प्रक्रिया होती है उसके बारे में बात की जाए तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वह आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत पद्धति या गुप्त मतदान होता है। मतलब कि जो एकल संक्रमणीय मत पद्धति है उसके आधार पर गुप्त मतदान राष्ट्रपति के चुनाव में होता है। इसमें एक निश्चित पदों का भाग होता है, जैसे कि कुल वैध मत बटे वन प्लस वन प्लस वन होता है, यानी कि फिफ्टी प्लस वन की रेशियो इसमें होता है। तो कितना होता है? फिफ्टी प्लस वन का रेशियो होता है, क्योंकि एक से अधिक उम्मीदवार होने पर मत वरीयता क्रम में दिया जाता है। जब एक से अधिक उम्मीदवार होंगे तो इसमें वरीयता क्रम में मत दे दिया जाता है और जो इसमें होता है तो इस तरह की प्रक्रिया ये राष्ट्रपति के निर्वाचन में देखने को मिलती है। अब आता है कुछ इससे रिलेटेड तथ्यों के बारे में भी जान लेते हैं कि राष्ट्रपति के संदर्भ में कौन-कौन से तथ्य हैं। जैसे कि अनुच्छेद सत्तावन के अंतर्गत आता है कि राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन के लिए पात्रता निर्धारित करना। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को अनुच्छेद इकहत्तर के क्लॉज एक के अनुसार भारत के सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जाएगा और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया गया विनिश्चय अंतिम होगा। यानी कि जब राष्ट्रपति का चुनाव जिस पद्धति में दिया गया है उस पद्धति के अनुसार होता है तो उसमें अगर कोई विवाद की स्थिति भी पैदा होती है तो अनुच्छेद 71 के क्लॉज एक के अनुसार भारत में यह सर्वोच्च न्यायालय को सौंप दिया जाएगा और सर्वोच्च न्यायालय जो निर्णय हो देगा उसके लिए ये उसका निर्णय जो होगा वह अंतिम होगा। इस तरीके से संसद के राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करता है और स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रहे, जो कि बिहार राज्य से थे और तीन अवधि जो कि 1950 से उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ तक के कार्यकाल तक रहे और भारत के राष्ट्रपति रहे थे। और सर्वसम्मति यानी कि निर्विरोध जो राष्ट्रपति चुने गए उनके बारे में बात की जाए तो यह नीलम संजीव रेड्डी रहे जो कि 1977 से उन्नीस सौ बयासी तक रहे। चौथे राष्ट्रपति बीबी गिरी जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर तक रहे, जो कि ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंधित रहे थे और ये दो बार अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के भी अध्यक्ष रहे हुए थे। तो आपके पहले राष्ट्रपति कौन रहे हैं? राजेंद्र प्रसाद, जो कि तीन अवधि तक राष्ट्रपति रहे, तीन बार राष्ट्रपति बनाए गए, पहले राष्ट्रपति भी थे। और निर्विरोध जो राष्ट्रपति चुने गए वह नीलम संजीव रेड्डी थे। चौथे राष्ट्रपति जो थे वह जो रहे हैं आपके बीबी गिरी रहे हैं, जो कि भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के भी सदस्य रहे हैं। ग्यारहवें राष्ट्रपति जो कि व्यक्ति के अनुसार देखा जाए तो ए पी जे अब्दुल कलाम रहे हैं और उनको मिसाइल मैन की संज्ञा दी गई है। और जस्टिस एम हिदायतुल्ला ने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में दौरान कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। और भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा देवी पाटिल को बनाया गया, जो कि पच्चीस सात दो हज़ार सात से पच्चीस सात दो हज़ार बारह तक पद पर रही। भारत की द्वितीय महिला राष्ट्रपति एवं पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हैं, जो कि वर्तमान में है और इनका जो समय काल 25 जुलाई 2022 को ये भारत की राष्ट्रपति बनी हुई थी। स्वतंत्रता के बाद पहला पैदा होने वाली यह पहली राष्ट्रपति हैं जिनका जन्म 20 जून उन्नीस सौ अंठावन को हुआ था। तो इस तरीके से ये राष्ट्रपतियों के संदर्भ में ये प्रमुख तथ्य हैं जो कि आपके एग्जाम में खासतौर पर पूछे जाते हैं। अब आता है कि राष्ट्रपति निम्न दशाओं में पाँच वर्ष के पहले भी पद त्याग कर सकता है। ये पद त्याग के संदर्भ में है कि जो राष्ट्रपति होता है वह त्याग पत्र किसके माध्यम से होता है या पद त्याग किस तरीके से कर देता करता है। इसके दो सिचुएशन होती है। एक तो आर्टिकल अनुच्छेद छप्पन के क्लॉज दो के अंतर्गत कहा गया है कि पहली सिचुएशन में कि वह उपराष्ट्रपति को संबोधित अपने त्याग पत्र द्वारा देगा और अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत आता है कि वह महाभियोग द्वारा हटाए जाने पर होता है। तो इस तरीके की दो सिचुएशन होती है जब राष्ट्रपति पद त्याग करता है। राष्ट्रपति पर जो महाभियोग की प्रक्रिया को देखा जाए, जैसे कि आपका पहला तो एक सिचुएशन को स्पष्ट कर दिया गया है कि उपराष्ट्रपति को वो अपना त्याग पत्र दे देगा और पदमुक्त हो जाएगा। लेकिन जब राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है तो उसके संदर्भ में ये प्रस्ताव के संदर्भ में जान लेते हैं कि आखिर ये महाभियोग की प्रक्रिया क्या होती है और किस तरीके से ये महाभियोग चलाया जाता है। चलिए तो इसकी पूरी प्रोसेसिंग को देखते हैं कि जब इस प्रस्ताव को सदन में लाया जाता है, सदन में ज़रूरी नहीं होता है कि वह लोकसभा में लाया जाए या राज्यसभा में, इसे लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी भी सदन में से लाया जा सकता है। इसके दो शर्तें होती हैं। पहली शर्त तो आती है कि इसे न्यूनतम एक बटे चार सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए और दूसरी होती है कि इसे चौदह दिन पूर्व सूचना होनी चाहिए। मतलब कि जब सदन में इस प्रस्ताव को लाया जा रहा है तो राष्ट्रपति को इसे चौदह दिन पूर्व सूचना दे देनी चाहिए और एक बटे चार मिनिमम ये जो सदस्य होते हैं उनके द्वारा ये प्रस्ताव पर हस्ताक्षर होने चाहिए, तभी इसे सदन में लाया जाता है।
सदन में इसको जब लाया जाता है इस प्रस्ताव तो को, तो उस पर मतदान होता है। जब मतदान होता है तो वह कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से इसे पारित कर दिया जाता है और जब ये दो तिहाई बहुमत से आता है तो प्रस्ताव दूसरे सदन में से पेश कर दिया जाता है। जब ये दूसरे सदन में पेश कर दिया जाता है तो मतदान होता है और जब एक मतदान होता है तो यह कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से पारित होता है और राष्ट्रपति स्वतः पद स्वतः पदमुक्त हो जाता है। तो इस तरीके की जो प्रक्रिया है वह महाभियोग की प्रक्रिया होती है। पहली तो ये कि प्रस्ताव को जब लाया जाता है तो यह किसी भी सदन में लाया जाता है, लेकिन सदन में लाने के अंतर्गत उसकी दो शर्तें होंगी। मिनिमम एक बटे चार सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए और इसके अंतर्गत देखा जाए तो दूसरी सिचुएशन ये होती है कि चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को सूचना देनी होगी। फिर इसको सदन में लाया जाता है, उसमें मतदान होता है, कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से पारित किया जाता है, प्रस्ताव दूसरे सदन में जाता है, मतदान होता है, कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से इसे पुनः पारित किया जाता है और राष्ट्रपति स्वतः पद से मुक्त हो जाता है। तो इस तरीके की प्रक्रिया होती है। अब आता है और रिलेटेड फैक्टों के बारे में बात की जाए तो इसमें आता है कि राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित के आधार पर ही हटाया जा सकता है। तो इससे रिलेटेड एक फैक्ट है। अब आता है राष्ट्रपति की पद मुक्ति के संदर्भ में कि जब राष्ट्रपति की पद मुक्ति होती है तो उसके संदर्भ में देख लेते हैं। पहले तो आती है आपकी एक सिचुएशन कार्यकाल की समाप्ति होती है, दूसरी आती है रिक्ति के संदर्भ में। कार्यकाल की समाप्ति तो तब होती है कि कार्यकाल की समाप्ति पूर्व हो जाना चाहिए, चुनाव हो जाना चाहिए। मतलब कि आपका जैसे कि पाँच साल का टारगेट है तो आपका ये जुलाई में ज़्यादातर राष्ट्रपति प्रेजेंट में देखा जाए तो आप एक जब डेट देखेंगे तो इसमें ज़्यादातर जुलाई में राष्ट्रपति शपथ ग्रहण करते हैं, उस टाइम से ये होता है। तो ये जो चुनाव कर लिए जाते हैं वह जून के तक आपके राष्ट्रपति के चुनाव हो जाते हैं। मतलब कि कार्यकाल जब उनका पूर्ण होना है उसके पहले नए राष्ट्रपति को चुन लिया जाता है, तो वो अपने जुलाई से कार्यकाल को करते हैं। क्योंकि अगर एक रेशियो देखा जाए तो ज़्यादातर बाईस जुलाई, सत्ताईस जुलाई इस तरीके से जुलाई में ही राष्ट्रपतियों के जो कार्यकाल होता है उसी दिन से शुरू होता है और उसके पहले आपका चुनाव हो जाता है, नया राष्ट्रपति चुन लिया जाता है। अब दूसरी कंडीशन कंडीशन आती है रिक्ति के संदर्भ में। रिक्ति के संदर्भ में बात की जाए तो पहली तो आती है मृत्यु होने पर, दूसरा आता है त्यागपत्र होने पर, निर्वाचन रद्द होने पर और महाभियोग होने पर। निर्वाचन जब रद्द हो जाता है तो इसे छः माह के अंदर नए राष्ट्रपति का चुनाव कराना होगा। मतलब कि जैसे कि कोई भी निर्वाचन जो किया गया है, जो चुनाव मतलब कि जो राष्ट्रपति पद पर रहे थे तो उनका अगर निर्वाचन रद्द हो गया है तो छः माह के अंदर चुनाव कराना होगा नए राष्ट्रपति का। और ये अनुच्छेद बासठ के अंतर्गत ये प्रावधान दिया गया। और एक तो ये महाभियोग की प्रक्रिया आपको पहले ही बताई दी गई है। तो इस तरीके की प्रक्रिया। और अगर जैसे राष्ट्रपति अपना पद रिक्त करता है तो उस टाइम पे कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कौन बैठता है उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें पहले राष्ट्रपति अगर अनुपस्थित रहते हैं तो उनके स्थान पर या फिर किसी विदेश यात्रा पर गए या फिर राष्ट्रपति को कोई उस तरीके का कार्य रहा तो उसकी उनकी अनुपस्थिति में जो कार्यवाहक राष्ट्रपति के तौर पर कार्य करते हैं तो उसमें राष्ट्रपति की जगह उपराष्ट्रपति, अगर उपराष्ट्रपति भी उपलब्ध नहीं है तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होंगे। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश जो कि वरिष्ठता के क्रम में रहेंगे उन्हीं को कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में दर्जा दिया जाएगा, जिस तरीके से कार्यवाहक राष्ट्रपति के तौर पर कार्य करेंगे। अब आता है राष्ट्रपति के शपथ के संदर्भ में बात की जाए तो इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद साठ के अंतर्गत है, जिसमें राष्ट्रपति संविधान के परिरक्षण, संरक्षण और अभिरक्षण की शपथ लेते हैं। इनके वेतन के संदर्भ में बात की जाए तो इनका मासिक वेतन पाँच लाख रुपया या इससे अलावा आजीवन फ्री मेडिकल आवास, इलाज की सुविधा समेत अन्य भत्ते, वेतन का वेतन आयकर से मुक्त होती है और पेंशन अवकाश ग्रहण के बाद डेढ़ लाख रुपए प्रति माह मिलती है। तो इस तरीके का होता है, जैसे कि अभी जो उनको वेतन प्राप्त होती है वह पाँच लाख रुपए मिलती है, लेकिन जब उनका रिटायरमेंट हो जाएगा, मतलब कि वो पाँच साल की अवधि के बाद उनको पेंशन के तौर पे उनको डेढ़ लाख रुपए मिलते हैं, लेकिन वो अवकाश ग्रहण के बाद, मतलब कि उनका रिटायरमेंट तभी होता है जब वो पाँच साल उसके पद को छोड़ देते हैं या फिर आपका कार्यकाल होने के बाद दोबारा नियुक्त नहीं होते हैं, तो उनका जो समय काल होता है तो उनके लिए उससे आजीवन तक एक डेढ़ लाख रुपए मिलता है पेंशन के तौर पर। और इनका जो वेतन होता है वह आयकर से मुक्त होता है, तो उनको ये आयकर नहीं देना होता है वेतन के संदर्भ में। अब आता है इनके संदर्भ में और भी बात की जाए तो ये राष्ट्रपति की शक्तियों के संदर्भ में आता है कि राष्ट्रपति की शक्तियों के संदर्भ में देखा जाए तो टोटल इनके अंतर्गत सात शक्तियाँ आती हैं। इसको इस तरीके से सिनॉप्सिस बनाकर भी आपकी पॉइंट वाइज नोट्स में लिख सकते हैं। चलिए तो डिटेल में पढ़ लेते हैं क्योंकि इनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। राष्ट्रपति की शक्तियाँ एवं कर्तव्यों के बारे में बात की जाए तो राष्ट्रपति द्वारा प्रयोग किए जाने वाली शक्तियों के कार्य निम्नलिखित हैं। पहली तो आती है कार्यकारी शक्ति, दूसरी आती है विधायी शक्ति, तीसरी आती है वित्तीय शक्ति, चौथी आती है न्यायिक शक्ति, पांचवी आती है कूटनीतिक शक्ति, फिर आती है सैन्य शक्तियाँ और उसके बाद आती हैं आपातकालीन शक्तियाँ, यानी कि टोटल सात प्रकार की शक्तियाँ आती हैं। अब आती है सबसे पहले कार्यकारी शक्ति के बारे में बात की जाए तो इसमें आता है कि राष्ट्रपति की कार्यकारी शक्तियाँ एवं कार्य के बारे में आता है कि अनुच्छेद सतहत्तर के अंतर्गत कहा गया है कि भारत सरकार के सभी शासन संबंधी कार्य उसके नाम पर किए जाएंगे। वह नियम भी बना सकता है और उसके नाम पर दिए जाने वाले आदेश और अनुदेश भी वैध होंगे। वह ऐसे नियम बना सकता है जिसे केंद्र सरकार सहज रूप से कर सके और कर सके और मंत्रियों को उक्त कार्य सहजता से वितरित हो सके। वह प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है और तथा वे उनके उसके प्रसाद पर्यंत ही कार्य करते हैं। वह महान्यायवादी की नियुक्ति करता है और उसके वेतन आदि निर्धारित करता है और महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर कार्य करता है। वह भारत के महानियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों, राज्यों के राज्यपाल और वित्त आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति करता है।
वह केंद्र के प्रशासनिक एवं कार्यों एवं विधायिका के प्रस्तावों से संबंधित जानकारी की मांग भी प्रधानमंत्री से करता है। तो इस तरीके की रहती है। और राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से किसी ऐसे निर्णय का प्रतिवेदन भेजने के लिए कह सकता है जो किसी मंत्री द्वारा लिया गया हो, किंतु पूरी मंत्रिपरिषद इसका अनुशोधन अनुमोदन न करती हो। और अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए एक आयोग का गठन का नियुक्ति करता है। वह केंद्र, राज्य और विभिन्न राज्यों के मध्य सहयोग के लिए एक अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति करता है। वह स्वयं नियुक्त प्रशासकों के द्वारा केंद्र शासित राज्यों के प्रशासन सीधे संभालता है और वह किसी भी क्षेत्र में अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकता है और उसे अनुसूचित क्षेत्र या जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन की शक्तियाँ प्राप्त होती हैं। अब आता है विधायी शक्तियों के बारे में कि राष्ट्रपति जो होता है भारतीय संसद का अभिन्न अंग होता है। जैसे कि आपने देखा ही हुआ है कि जो संसद वह जो है वह राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों से मिलकर बनी होती है, जिसमें राष्ट्रपति संसद का एक अभिन्न अंग के तौर पर कार्य करता है। वह संसद की बैठकें भी बुलाता है, कुछ समय के लिए उसे स्थगित कर सकता है, लोकसभा को विघटित कर सकता है और संसद के संयुक्त अधिवेशन का अधिवेशन का जो आह्वान है वह भी इसके द्वारा किया जाता है, लेकिन अध्यक्षता जो होती है वह लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। वह प्रत्येक नए चुनाव के बाद प्रत्येक वर्ष संसद के प्रथम अधिवेशन को संशोधित कर संबोधित करता है। वह संसद में लंबित किसी विधेयक अन्यथा किसी संबंध में संसद को संदेश भेज सकता है। वह लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष दोनों के पद रिक्त हों तो लोकसभा के किसी भी सदस्य को सदन की अध्यक्षता सौंप सकता है। और इसी तरीके से राज्यसभा में भी अगर सभापति और उपसभापति दोनों के पद रिक्त हो तो राज्यसभा के किसी भी सदस्य को अध्यक्षता सौंप सकता है, लेकिन वो कौन सौंपेगा? राष्ट्रपति सौंपेगा। इसमें आता है कि वह साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा से जुड़े जानकार व्यक्तियों में से बारह सदस्यों को राज्यसभा के लिए मनोनीत कर सकता है। वह चुनाव आयोग से संबंधित परामर्श कर संसद सदस्यों की निर्भरता के प्रश्न का निर्णय ले सकता है। वह संसद में कुछ विशेष प्रकार के विधेयकों को प्रस्तुत करने के लिए राष्ट्रपति की सिफारिश आवश्यक है, जैसे भारत की संचित निधि से खर्च संबंधी विधेयक अथवा राज्यों की सीमा परिवर्तन या नए राज्यों के निर्माण संबंधी विधेयक होते हैं। और जब एक विधेयक संसद द्वारा पारित होकर राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो वह विधेयक पर स्वीकृति दे सकता है, विधेयक को अपनी स्वीकृति के लिए सुरक्षित रख सकता है और विधेयक को संसद के लिए पुनर्विचार के लिए लौटा देता है। तो इस तरीके की स्थितियाँ होती हैं। अब आता है वित्तीय शक्तियों के बारे में बात की जाए तो राष्ट्रपति की वित्तीय शक्तियाँ एवं कार्य निम्न के प्रकार हैं। पहली तो एक धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से ही प्रस्तुत किया जाता है। वह वार्षिक वित्तीय विवरण को संसद के समक्ष रखता है। अनुदान की कोई भी मांग उसकी सिफारिश के बिना नहीं की जाती है। वह भारत की आकस्मिक नीति से किसी आदर्श व्यय के हेतु अग्रिम भुगतान की व्यवस्था कर सकता है। वह राज्य व केंद्र के मध्य राजस्व के बंटवारे के लिए पाँच वर्ष के लिए वित्त आयोग का गठन करता है।
न्यायिक शक्तियों की बात की जाए तो इसमें पहली आती है कि उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और उच्चतम न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। वह उच्चतम न्यायालय की किसी विधि या तथ्य सलाह को ले सकता है, परंतु उच्च न्यायालय की यह सलाह राष्ट्रपति पर बाध्यकारी नहीं होती है। और यह किसी अपराध के लिए दोष सिद्धि किसी व्यक्ति को दंडादेश को निलंबित, माफ या परिवर्तित कर सकता है और दंड में क्षमादान, प्राणदंड और स्थगित या राहत और माफी प्रदान कर सकता है और यह इसमें सजा सैन्य न्यायालय में हो दी गई हो इसके अंतर्गत आता है। कूटनीतिक शक्तियों की बात की जाए तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय संधियां एवं समझौते पर राष्ट्रपति के नाम पर किए जाते हैं और इनके संसद की अनुमति अनिवार्य होती है। वह अंतर्राष्ट्रीय मंचों और मामलों में भारत का प्रतिनिधित्व करता है। कूटनीतिक शक्तियों जैसे राजदूतों और उच्चायुक्तों को भेजता है और उनका स्वागत भी करता है। सैन्य शक्तियों के संदर्भ में आता है कि वह भारत के सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति होता है और इसकी क्षमता में वह थल सेना, जल एवं वायु सेना के प्रमुख की नियुक्ति करता है और वह युद्ध और इसकी समाप्ति की घोषणा भी करता है। आपातकालीन शक्तियों के अंतर्गत इसके तीन तरीके की आपातकालीन शक्तियाँ होती हैं तीन परिस्थितियों में कि पहली तो आती है राष्ट्रीय आपातकाल जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत है। दूसरा आता है राष्ट्रपति शासन जो कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन से तीन सौ पैंसठ में और वित्तीय आपातकाल जो कि अनुच्छेद तीन सौ साठ के अंतर्गत आता है। तो इस तरीके की आपातकालीन शक्तियाँ। अब आती हैं राष्ट्रपति के वीटो की शक्ति जो कि अनुच्छेद एक सौ ग्यारह के अंतर्गत राष्ट्रपति के वीटो की शक्ति के बारे में बात की जाए तो इसमें आता है कि संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक तभी अधिनियम बनता है जब राष्ट्रपति उसे सहमति देता है और जब ऐसा विधेयक राष्ट्रपति की सहमति के लिए प्रस्तुत होता है तो उसके पास तीन विकल्प होते हैं। पहला तो एक कि वह विधेयक को स्वीकृति दे सकता है, दूसरा एक कि विधेयक को अपनी स्वीकृति सुरक्षित रख सकता है, तीसरा होता है कि वह विधेयक यानी कि वह धन विधेयक नहीं है को संसद के पुनर्विचार हेतु लौटा सकता है और हालांकि यदि संसद इस विधेयक को पुनः बिना किसी भी संशोधन या संशोधन करके राष्ट्रपति के सामने प्रस्तुत करे तो राष्ट्रपति अपनी स्वीकृति देनी हुई होती है। तो इस तरीके की ये तीन स्थितियां राष्ट्रपति के समक्ष होती हैं। राष्ट्रपति के समक्ष एक प्रमुख तीन शक्तियां होती हैं जिसमें कि आपके प्रमुख जो वीटो होते हैं, वीटो से रिलेटेड जो शक्तियां होती हैं उसमें भारतीय राष्ट्रपति के पास इन चार वीटो में से तीन शक्तियां होती हैं जो कि जैसे कि आपके आतंकिक वीटो की, निलंबनकारी वीटो की और पॉकेट वीटो की। तो भारत के राष्ट्रपति में तीन तरीके के तरीके के वीटो की शक्तियां होती हैं। चलिए तो एक एक करके सभी वीटो के बारे में जान लेते हैं। आतंकिक वीटो जो कि एक तरीके से विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर अपनी राय सुरक्षित रखना होता है। विशेषित वीटो जो कि विधायिका द्वारा उच्च बहुमत द्वारा निरस्त किया जाता है। निलंबनकारी वीटो जो कि विधायिका द्वारा साधारण बहुमत से निरस्त किया जाता है और पॉकेट वीटो जो कि विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर कोई निर्णय नहीं करना होता है। तो इस तरीके की ये कुछ वीटो की शक्तियाँ होती हैं। अब आता है कि राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्तियों के संदर्भ में देखा जाए तो राष्ट्रपति के अध्यादेश किन शक्तियों के तहत जारी किया जाता है।
राष्ट्रपति का जो अध्यादेश की शक्ति है वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 में राष्ट्रपति के पास संसद के सत्रावसान की अवधि में अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई है। राष्ट्रपति संसद के स्थगन के समय अध्यादेश जारी कर सकता है, मतलब कि जब संसद का स्थगन किया गया है तो उस टाइम पे राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, जिसका प्रभाव संसद के अधिनियम के समान ही होता है। जिस तरीके से संसद में अधिनियम बनता है, अधिनियम का जो प्रभाव देखा जाता है उसी तरीके का प्रभाव राष्ट्रपति के अध्यादेश में होता है। संसद सत्र के शुरू होने पर छः सप्ताह तक रहता है, परंतु राष्ट्रपति राज्य सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं करता है। जब दोनों सत्र सदन में होते हैं तब राष्ट्रपति को यह शक्ति नहीं होती है। तो इस तरीके की ये राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने के संदर्भ में होती है। तो यानी कि जब संसद में सत्र होते हैं तो राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति नहीं होती है, और अगर कोई सत्र सदन में नहीं है तो अध्यादेश जो होगा वह जारी कर सकता है और उसका प्रभाव जो होगा वह छः माह तक रहेगा, छः सप्ताह तक रहेगा। अब आता है राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियों के बारे में, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्तियों का विवरण दिया गया। चलिए तो एक एक करके इन राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियों के संदर्भ में देखते हैं, जिसमें पांच तरीके की क्षमादान की शक्तियां हैं। जिसमें पहली तो आती है आपकी लघुकरण या कम्यूनेट, दूसरी आती है परिहार या रेमिशन, तीसरी आती है क्षमा जिसे पार्डन कहा जाता है, चौथी आती है प्रविलंबम रिप्राइव जिसे कहा जाता है, पांचवी आती है विराम जिसे रिस्पाइट कहा जाता है। लघुकरण के बारे में देखा जाए तो यह किसी कठोर प्रकृति के दंड के स्थान पर हल्की प्रकृति का दंड दिया जाना, जैसे कठोर कारावास को साधारण कारावास में या मृत्युदंड को आजीवन कारावास में बदल देना। दूसरा आता है परिहार, जो कि इसका अर्थ होता है कि दंड के आदेश की प्रकृति बदले बिना दंड की मात्रा को कम कर देना, जैसे कि पाँच वर्ष की कठोर अवधि को दो वर्ष की कठोर सजा में परिवर्तित कर देना। तीसरा आता है क्षमा, जो कि एक तरीके से अपराधी को दंड या दंडादेश से पूरी तरह मुक्त कर देना होता है। इसमें क्षमा देने पर सिर्फ दंड समाप्त नहीं होता है, बल्कि दोष सिद्धि अपराधी ऐसी स्थिति में पहुंच जाता है जैसे कि उसमें कोई अपराध ही नहीं किया हो। प्रविलंबम, जो कि एक तरीके से मृत्युदंड को अस्थायी तौर पर निलंबित कर देता है। विराम, जो कि जिसका अर्थ होता है कि दंड पाए गए व्यक्ति की विशिष्ट अवस्था के कारण उसके दंड की कठोरता को कम करना, जैसे गर्भवती स्त्री के मृत्युदंड को आजीवन कारावास में बदलना होता है। तो इस तरीके की ये स्थितियां होती हैं जो कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियों के अंतर्गत आती हैं। कौन कौन सी? लघुकरण यानी कि कम्यूनेट कम्यूट, तीसरी आती है परिहार रेमिशन, तीसरी आती है क्षमा या पार्डन, चौथी आती है रिप्राइव या प्रविलंबन और पांचवी आती है रिस्पाइट या विराम होता है। तो इस तरीके की ये राष्ट्रपति की पांच क्षमादान की शक्तियाँ होती हैं। इसी के साथ ही आपका जो राष्ट्रपति का ये टॉपिक है वो फिनिश होता है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है उपराष्ट्रपति के बारे में।
उपराष्ट्रपति जो होते हैं वह देश के सर्वोच्च पद होता है, जिसमें उपराष्ट्रपति का पद जो लिया गया है वह अमेरिका के उपराष्ट्रपति की तर्ज पर भारत के उपराष्ट्रपति का पद लिया गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में कहा गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद दो अनुच्छेद चौंसठ के अंतर्गत कहा गया है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। तो ये राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के संदर्भ में ये भारतीय संविधान में प्रमुख उल्लेख दिया गया। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में बात की जाए तो राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति को ही को भी जनता द्वारा सीधे नहीं चुना जाता, बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। अनुच्छेद छियासठ के क्लॉज एक के अनुसार कहा गया है कि उपराष्ट्रपति को संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाता है और राष्ट्रपति के चुनाव की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमण मत द्वारा गुप्त मतदान से होता है। तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों के निर्वाचक मंडल द्वारा भी चुना जाता है। दूसरा आता है कि राष्ट्रपति के चुनाव की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव जो होता है वह आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमण मत द्वारा गुप्त मतदान से एक तरीके से किया जाता है। उपराष्ट्रपति की अर्हताओं के संदर्भ में देखा जाए तो पहला तो आता है कि वह भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, वह राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए अर्हत हो और वह केंद्र सरकार द्वारा राज्य सरकार अथवा स्थानीय प्राधिकरण या अन्य किसी सार्वजनिक प्राधिकरण के अंतर्गत किसी लाभ के पद पर ना हो। तो इस तरीके से उपराष्ट्रपति के बनने के लिए योग्यताएं होनी चाहिए। अब आता है कि उपराष्ट्रपति की शपथ एवं प्रतिज्ञान के बारे में बात की जाए तो राष्ट्रपति किस तरीके की शपथ लेते हैं उनके बारे में बात करते हैं कि भारत में भारत मैं भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं अपने पद और कर्तव्यों का निर्वाह श्रद्धापूर्वक करूंगा। उपराष्ट्रपति को उसके पद के शपथ राष्ट्रपति और उसके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के द्वारा दिलवाई जाती है। तो यह राष्ट्रपति के उपराष्ट्रपति की शपथ और प्रतिज्ञान के संदर्भ में होता है। तो एक तो शपथ जो होती है वह राष्ट्रपति के द्वारा दिलवाई जाती है या फिर उसके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के द्वारा दिलवाई जाती है। अब आता है उपराष्ट्रपति के पद के लिए क्या क्या शर्तें होनी चाहिए। इनके लिए दो शर्तें हैं। पहली तो आती है कि उसे संसद के किसी भी सदन या राज्य विधायिका के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होना चाहिए और वह किसी भी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। तो उपराष्ट्रपति के लिए ये प्रमुख शर्तें होती हैं। पदावधि के संदर्भ में बात की जाए तो उपराष्ट्रपति की पदावधि पाँच वर्ष की होती है। वह दो आधारों पर इस अवधि के पहले भी पदमुक्त हो सकता है। पहला तो आता है कि राष्ट्रपति को संबोधित त्याग पत्र के माध्यम से और दूसरा आता है कि उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटा दिया जाए। तो पदावधि जो होती है तो एक तो सिचुएशन में ये होगा कि वह उसे त्याग पत्र के माध्यम से संबोधित करके राष्ट्रपति को दे दे अपना त्याग पत्र, तो उस टाइम पे वह पद मुक्त हो जाएगा। दूसरी सिचुएशन ये होती है कि उसे उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटा दिया जाए, तो इसके संदर्भ में होती है। अब इसमें जो ये पद से हटा दिया जाए तो संदर्भ में देखा जाए तो ये जब पद रिक्तिका हो जाती है तो ये किस किस सिचुएशन में होती है।
पहली तो पद रिक्तिका जो आती है वह पाँच वर्षीय अवधि की संदर्भ में होती है। दूसरी आती है कि उसके द्वारा त्याग पत्र देने पर, तीसरी आती है उसे बर्खास्त करने पर और मृत्यु पर। तो ये पांच चार तरीके की सिचुएशन होती हैं जब पद उपराष्ट्रपति के पद को रिक्तिका होती है। अब आता है, अब आते हैं प्रधानमंत्री के बारे में। यहाँ पर आपके राष्ट्रपति के बारे में फिनिश होता है, आप पढ़ते हैं प्रधानमंत्री के बारे में। प्रधानमंत्री के संदर्भ में देखा जाए तो संविधान द्वारा प्रदत्त सरकार की संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति केवल नाममात्र का प्रमुख होता है तथा वास्तविक कार्यकारी शक्तियाँ जो होती हैं वह प्रधानमंत्री के रूप में होती हैं। और दूसरे शब्दों में कहा जाए तो राष्ट्रपति को राज्य का प्रमुख कहा जाता है, जबकि प्रधानमंत्री को सरकार का प्रमुख कहा जाता है। अब आता है कि आखिर प्रधानमंत्री जो नियुक्त होते हैं उनकी नियुक्ति किस तरीके से होती है। इनकी नियुक्ति के संदर्भ में भारतीय संविधान में कोई एक तरीके से कोई विशेष प्रक्रिया नहीं दी गई। ऐसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 75 के क्लॉज एक के अनुसार कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, जबकि अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। और अनुच्छेद 75 के क्लॉज दो के अंतर्गत कहा गया है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा। यानी कि प्रसाद पर्यंत पद धारण करने का मतलब होता है कि प्रधानमंत्री के प्रसाद से होता है कि प्रधानमंत्री अपने मंत्री से तक त्याग पत्र मांग सकता है और यदि वह त्यागपत्र ना दे तो राष्ट्रपति के से सिफारिश कर उसे मंत्री पद से हटवा सकता है। तो इस तरीके से प्रधानमंत्री की भूमिका होती है कि अगर वो चाहे तो किसी मंत्री को पद त्याग के लिए त्याग पत्र मांग दे, अगर वो उस सिचुएशन में त्याग पत्र नहीं दे रहा है तो वह इस मामले की सिफारिश राष्ट्रपति से कर सकता है और अपना त्याग पत्र उससे ले सकता है। तो ये सिचुएशन होती है। अब आता है कि मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद के सभी बैठकों की अध्यक्षता जो होती है वह प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। और अनुच्छेद अठहत्तर के अनुसार कहा गया है कि प्रधानमंत्री का कर्तव्य है कि वह मंत्रिपरिषद के सभी निर्णय राष्ट्रपति को सूचित करे और राष्ट्रपति की कोई जानकारी मांगता है तो उसे वह दे। तो अनुच्छेद अठहत्तर के अनुसार ही प्रावधान किया गया। अब आती है हमारी केंद्रीय मंत्रिपरिषद के बारे में या सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में कि ये जिस तरीके की मंत्रिपरिषद होती है उन मंत्रिपरिषद के बारे में बात करते हैं। भारत के संविधान में जो सरकार का संसदीय व्यवस्था का मॉडल है वह ब्रिटिश मॉडल पर आधारित है। जो अभी प्रेजेंट में यहाँ पर जो संसदीय व्यवस्था एक तरीके से कार्यरत है वह उसको कहाँ से लिया गया है, वह ब्रिटिश मॉडल की तर्ज पर बनाया गया। हमारी राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था के जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी होते हैं वह मंत्रिपरिषद होती है और जिसका नेतृत्व प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। तो इनका जो नेतृत्व है वह प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है और ये मुख्य कार्यकारी अधिकारी के तौर पर आपकी राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था कार्य करती है। अब आता है अनुच्छेद चौहत्तर जो कि राष्ट्रपति को सहायता एवं सलाह एवं परामर्श देने के लिए एक मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करती है और अनुच्छेद पचहत्तर के अनुसार मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंधों को दिया गया।
अब मंत्रियों की नियुक्ति के संदर्भ में बात की जाए तो मंत्रियों की नियुक्ति जो होती है वह राष्ट्रपति करता है तथा प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, जिसका अर्थ होता है कि राष्ट्रपति केवल उन्हीं मंत्रियों को नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। तो इस तरीके से जो केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्रिपरिषद होती है उसमें सब प्रमुख भूमिका प्रधानमंत्री की होती है, क्योंकि प्रधानमंत्री की सलाह से ही अन्य मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। अगर प्रधानमंत्री नहीं चाहता है कि इस पद पर ये मंत्री रहे तो प्रधानमंत्री दूसरे व्यक्ति को उस पद पर सुशोभित कर देगा। तो इसमें मेजर भूमिका किसकी होती है? प्रधानमंत्री की। शपथ के बारे में बात की जाए तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद की शपथ ग्रहण करने से पूर्व राष्ट्रपति उसे पद और गोपनीयता की शपथ भी दिलाता है। तो राष्ट्रपति के द्वारा मंत्री पद के ग्रहण करने वाले सदस्यों को, यानी कि जो मंत्री बनते हैं, उनको शपथ दिलाई जाती है। अब मंत्रियों के दायित्व के बारे में बात की जाए तो मंत्रियों के दो तरीके से दायित्व होते हैं। एक तो होता है सामूहिक उत्तरदायित्व, दूसरा होता है आपका व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। सामूहिक उत्तरदायित्व के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें अनुच्छेद 75 के क्लॉज 3 के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? ऐसे ही आपका कई एग्जाम में पीसीएस में तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है, तो किसके प्रति होती है? लोकसभा के प्रति। यानी कि इसका अर्थ होता है कि जब कैबिनेट द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय मंत्रिपरिषद का सामूहिक निर्णय माना जाता है। मतलब कि जिस कैबिनेट जो बनाई जाती है, जो कैबिनेट मंत्री होते हैं, जिस मंत्री वो लोग जो निर्णय ले लेते हैं तो वो बनाई जाती है उस मंत्रिपरिषद के निर्णय के थ्रू। वो निर्णय जो लेते हैं वह मंत्रिपरिषद का एक सामूहिक निर्णय होता है। अगर मंत्री असहमत होने के बावजूद भी मंत्रिपरिषद के निर्णय के साथ रहेगा और असहमति को अभिव्यक्त नहीं करेगा, मतलब कि कोई निर्णय अगर कैबिनेट मंत्रियों के द्वारा लिया गया है तो जो मंत्री कोई मंत्री उसमें आक्षेप पैदा करेगा कि ये निर्णय सही नहीं है तो उसके भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा और उसमें उसके निर्णय को ही हाँ भी मान लिया जाएगा। और यदि वह अभिव्यक्त करना चाहता है तो वह मंत्रिमंडल से त्याग पत्र दे कर, कर सकता है या मंत्री चाहे जिस भी सदन से हो सामूहिक उत्तरदायित्व के प्रति ही होगा। तो इस तरीके से ये सिचुएशन सामूहिक उत्तरदायित्व में देखने को मिलती है। अब आता है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। व्यक्तिगत उत्तरदायित्व जो होता है जिसके अंतर्गत अनुच्छेद 75 के क्लॉज 2 के अनुसार मंत्री जो होता है वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। अतः व्यक्तिगत रूप से कार्यपालिका के प्रति राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है, जिसका व्यवहारिक अर्थ होता है कि वह प्रधानमंत्री के प्रति व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होते हैं। तो यह व्यक्तिगत उत्तरदायित्व के संदर्भ में होता है कि यह कार्यपालिका के प्रमुख राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं, यानी कि जो प्रधानमंत्री होते हैं वह व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं।
अब आता है कि मंत्रिपरिषद की संरचना के बारे में कि मंत्रिपरिषद में मुख्यतः देखा जाए तो तीन तरीके के मंत्री होते हैं। एक आते हैं कैबिनेट मंत्री, एक राज्य मंत्री और एक होते हैं उपमंत्री। जिसमें पहले नंबर पर आते हैं कैबिनेट मंत्री। कैबिनेट मंत्री जो है एक तरीके से देखा जाए तो इस ये मूल संविधान का शब्द नहीं है कि जब संविधान बना हुआ था तब उस टाइम पे कैबिनेट मंत्री से रिलेटेड कोई प्रावधान नहीं था। चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के अंतर्गत इस प्रावधान को तब जोड़ा गया, अनुच्छेद तीन सौ बावन में इसको जोड़ा गया और उसमें कहा गया कि आपातकाल लागू करने संबंधी सिफारिश पर मंत्रिमंडल के सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर किए जाने की बाध्यता आरोपित कर दी गई और कैबिनेट मंत्री मंत्रिपरिषद के सबसे महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं जो कि अपने विभाग के या मंत्रालय के प्रमुख होते हैं। तो कैबिनेट मंत्रियों के संदर्भ में जो संकल्पना स्थापित हुई तो वह आपातकाल के समय ही इसको लागू किया गया था। उसी टाइम पे आपका चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ और उस टाइम पे कैबिनेट मंत्री को जो दर्जा है उसको भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में शामिल भी किया गया और उसमें कहा गया कि मंत्रिमंडल के सदस्यों द्वारा जो हस्ताक्षर किए जाने की बाध्यता इस पर आरोपित की गई और कैबिनेट मंत्री मंत्रिपरिषद के सबसे महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं और वे विभाग या मंत्रालय के भी प्रमुख होते हैं। अब आता है दूसरा जिसमें आते हैं राज्य मंत्री के बारे में कि कैबिनेट की बैठकों में भाग लेने का अधिकार नहीं होता है, जिसके अंतर्गत दो श्रेणी आती है। पहली तो आती है कि वे स्वतंत्र प्रभार के मंत्री होंगे, दूसरी आती है बिना स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री। अब स्वतंत्र प्रभार मंत्री को इस तरीके से कि वे मंत्री जो अपने विभाग का प्रमुख होगा और जो बिना स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री वो होंगे जो कैबिनेट मंत्री के अधीन कार्य करेंगे। मतलब कि इसमें भी दो तरीके के मंत्री होंगे कि अगर किसी को एक विभाग दे दिया तो वह विभाग के स्वयं स्वयं उसके प्रमुख होंगे, लेकिन एक सिचुएशन में ये होंगे, मतलब इस तरीके के राज्य मंत्री होंगे कि वह कैबिनेट मंत्री जो बनाए गए हैं उसके अधीन वो कार्य करेंगे। तो ये दूसरे तरीके के कैबिनेट राज्य मंत्री होंगे। उपमंत्री जो होते हैं वह एक तरीके से कनिष्ठ या जूनियर होते हैं जो किसी कैबिनेट मंत्री या स्वतंत्र प्रधान प्रभार वाले राज्य मंत्री के अधीन कार्य करते हैं। तो इस तरीके के मंत्री होते हैं। अब आते हैं उप प्रधानमंत्री के बारे में, जो कि संवैधानिकतर पद होता है और संविधान में चर्चा नहीं है। यह सामान्यतः वरिष्ठ प्रभावशाली मंत्री होते हैं जो प्रधानमंत्री के समान प्रभाव रखता है और सर्वप्रथम जो प्रधानमंत्री बनाए गए थे वो प्रधानमंत्री वह सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया था। तो प्रधानमंत्री का पद जो है वह संविधान में नहीं है और इसे संविधान में ना इसकी चर्चा है और यह वरिष्ठ प्रभावशाली मंत्री होते हैं जो कि प्रधानमंत्री में समान प्रभाव रखते हैं। अब आते हैं किचन कैबिनेट के बारे में, जो कि हाल ही में मतलब हमेशा ही ये चर्चा में रहती है और ज़्यादातर जो प्रधानमंत्री के निर्णय होते हैं वह किचन कैबिनेट से ही लिए जाते हैं। इसकी जो संकल्पना है एक तरीके से एक देखा जाए तो इसमें प्रभावशाली मंत्रियों का एक समूह होता है जिसमें ज़्यादातर जो मंत्री होते हैं वह सलाह मशवरा, प्रधानमंत्री जो होते हैं इस पर सलाह मशवरा करते हैं।
यह जो शब्दावली है एक तरीके से देखा जाए तो राजनीतिक विश्लेषकों के द्वारा इसको उत्पन्न किया गया, ईजाद किया गया, जिसमें गठबंधन की राजनीति के दौरान किचन कैबिनेट की धारणा और ज़्यादा प्रासंगिक हो गई थी, क्योंकि प्रधानमंत्री पूरी कैबिनेट के साथ सहज नहीं होता है। मतलब कि कैबिनेट अगर एक तरीके से देखा जाए तो पूरी जो कैबिनेट होती है उसमें बहुत सारे मंत्री होते हैं, लेकिन जो प्रधानमंत्री होते हैं पूरे के सामने सहज नहीं होता है, अपने पूरे निर्णय को खुल के नहीं दे पाता है। तो इसमें एक पंद्रह से बीस सदस्यों की एक किचन कैबिनेट बनी होती है, जिसमें अपने सलाह मशवरा प्रधानमंत्री करता है और अपनी बातों को स्पष्ट तौर पर रखता है और उसके तहत निर्णय लिए जाते हैं। अब आते हैं, इसमें आपने दो तरीके के शब्दों को सुना होगा, एक तो मंत्रिपरिषद और एक मंत्रिमंडल के बारे में, जिसमें काफ़ी डिफरेंसेस होता है और इन डिफरेंसेस को जानना अति आवश्यक होता है। तो चलिए जानते हैं इनके एक निश्चित एक तरीके से दोनों के अंतर को समझ लेते हैं। मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल के संदर्भ में सबसे पहले तो आता है मंत्रिपरिषद के बारे में, जिसमें साठ से सत्तर मंत्री होते हैं, जबकि मंत्रिमंडल में आपके पंद्रह से बीस मंत्री होते हैं, जो कि एक लघु निकाय होता है। मंत्रिपरिषद एक बड़ा निकाय होता है। मंत्रिपरिषद में तीन तरीके के मंत्री होते हैं, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उप मंत्री। और के मंत्रिमंडल में केवल कैबिनेट मंत्री शामिल होते हैं और यह मंत्रिपरिषद का ही एक भाग होता है। जैसा कि अभी पढ़ा तो आपको समझ में आ ही गया होगा। यह सरकारी कार्यों के साथ बैठक नहीं करता, इसका कार्य सामूहिक कार्य नहीं है। और यह जो होता है वह एक निकाय की तरह है, जिसमें हफ्ते में एक बार बैठक होती है और सरकारी कार्यों के संदर्भ में निर्णय करती है और इसके कार्यकलाप सामूहिक होते हैं। इनकी सभी शक्तियां का प्राप्त होती हैं, परंतु कागज में ये वास्तविक रूप से मंत्रिपरिषद की शक्तियों का प्रयोग करती है और उसके कार्य भी करती है। इसके कार्य जो होते हैं वह निर्धारण मंत्रिमंडल करता है और इसके कार्यों का जो निर्धारण है वह मंत्रिपरिषद के राजनीतिक निर्णय लेकर निर्देश देकर और ये निर्देश सभी मंत्रियों को बाध्यकारी होते हैं। ये जो मंत्रिपरिषद के निर्णय होते हैं वह मंत्रिमंडल के निर्णयों को लागू करती है और यह मंत्रिपरिषद द्वारा अपने निर्णयों के अनुपालन की देखरेख करती है। मंत्रिपरिषद को एक संवैधानिक निकाय है जिसका भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर पचहत्तर में दिया गया है और इसका आकार एवं वर्गीकरण संविधान में निहित नहीं है और इसके आकार का निर्धारण प्रधानमंत्री समय स्थिति को देखकर करता है। जैसे कि ब्रिटेन में विकसित संसदीय व्यवस्था के आधार पर यह त्रिस्तरीय निकाय के रूप में वर्गीकृत है। भारत में इसे भारतीय संविधान मंत्रिमंडल को भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर के अंतर्गत इसे संशोधन करके शामिल किया गया, जो कि मूल संविधान का भाग नहीं है, जिसमें अनुच्छेद तीन सौ बावन में इसकी व्याख्या दी गई है, जिसमें कहा गया है कि प्रधानमंत्री व अन्य कैबिनेट मंत्रियों की परिषद जिन्हें अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत नियुक्त किया गया और इसके कार्यों शक्तियों का विवरण नहीं दिया गया। और एक तरीके से देखा जाए तो यह राजनीतिक प्रशासनिक ब्रिटेन की संसदीय परंपराओं पर आधारित होती है। इसमें सामूहिक रूप से यह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है और मंत्रिमंडल जो होती है वह यह मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक जिम्मेदारी को लागू करती है। तो एक तरीके से ये जिम्मेदारी लागू करती है और ये उत्तरदायित्व निभाती है। तो यह मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद में एक मेजर डिफरेंसेस होता है जिसमें आपको समझना अति आवश्यक है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है भारत के महान्यायवादी या महाधिवक्ता के बारे में। चलिए तो इनके संदर्भ में जानते हैं। महान्यायवादी जो होते हैं जिन्हें अटॉर्नी जनरल और या सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया कहा गया। महान्यायवादी भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत इसकी पद की व्यवस्था दी गई है। नियुक्ति एवं कार्यकाल के संदर्भ में देखा जाए तो महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, जिसमें भारत का वह नागरिक हो, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में काम करने का पाँच वर्षों का अनुभव या किसी उच्च न्यायालय में वकालत का दस वर्षों का अनुभव या राष्ट्रपति के मतानुसार वह न्यायिक मामलों का योग्य व्यक्ति हो। तो अगर महान्यायवादी बन, जो भी व्यक्ति बनता है तो उसको पहला तो आपका भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरे सिचुएशन में ये होता है कि उसे किसी उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट में उसने न्यायाधीश के तौर पर पाँच वर्षों तक कार्य किया हो या उच्च न्यायालय में वकालत की हो, मतलब कि कार्य किया हो न्यायाधीश के रूप में पाँच वर्ष का, या फिर उसने वहाँ पर वकील के तौर पर वकालत दस वर्ष तक की हो, और या राष्ट्रपति के मतानुसार वह न्यायिक जो मामले होते हैं उनमें योग्य व्यक्ति हो। तो ये तीन सिचुएशन होती हैं तब वह महान्यायवादी के पद पर सुशोभित करता है। अनुच्छेद छिहत्तर के चार क्लॉज चार में कहा गया है कि महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर रहेगा और राष्ट्रपति जो होता है ऐसा पारिश्रमिक प्राप्त करेगा जो राष्ट्रपति उसे निर्धारित करे। मतलब कि जो उसके वेतन भत्ते होते हैं वह राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित होते हैं और यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही पद धारण करता है। यानी कि महान्यायवादी को देखा जाए तो इनका कोई कार्यकाल निश्चित नहीं है और इसे राष्ट्रपति किसी भी समय हटाया सकते हैं। तो ये राष्ट्रपति के संदर्भ में मतलब कि पूरे उत्तरदायित्व की जो भागीदारता है महान्यायवादी की वह राष्ट्रपति के पर डिपेंड करती है। इनके वेतन एवं भत्ते जो होते हैं वह राष्ट्रपति तय करते हैं और राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित पारिश्रमिक भी इनको मिलता है। अब इनकी शक्तियों के संदर्भ में बात की जाए तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के क्लॉज तीन के अंतर्गत कहा गया है कि महान्यायवादी को अपने कर्तव्यों के पालन करने में भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होगा। और अनुच्छेद अट्ठासी के अंतर्गत कहा गया है कि महान्यायवादी को संसद के किसी भी सदन, दोनों सदनों की बैठक, संसद के किसी भी समिति जिसका वह सदस्य हो उसमें भाग लेने और बोलने का अधिकार है, लेकिन उसे संसद के दोनों सदनों में मत देने का अधिकार नहीं है। तो ये आपका जो क्वेश्चन है इसको डायरेक्ट ही आपका पूछा जाता है, पूरा स्टेटमेंट दे देगा और ये मत देने का जो अधिकार नहीं है इससे रिलेटेड आपका बीच में कहीं गैप दे देगा। तो ये आपका मोस्ट फेवरेट इसका जो आपका महान्यायवादी आता है, जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है महान्यायवादी से, तो इस वाले जो सब ये वाली जो प्रक्रिया है इससे रिलेटेड आपका हमेशा ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि उसे संसद के किसी भी सदन में या दोनों सदन की बैठकों में और या संसद के किसी भी समिति में जिसका वह सदस्य है, कार्यवाहियों में भाग लेने का अधिकार होता है, बोलने का अधिकार होता है, लेकिन उसे सिर्फ मत देने का अधिकार नहीं होता है। तो यही चीज़ें आपको पॉइंट आउट करनी है। तो इस तरीके की ये महान्यायवादी के संदर्भ में। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 105 के क्लॉज 4 के अंतर्गत कहा गया है कि महान्यायवादी को अपने कार्यकाल के दौरान संसद सदस्यों को प्राप्त होने वाली उन्मुक्तियां एवं विशेषाधिकार भी प्राप्त होते हैं। अब आता है भारत के महाधिवक्ता के संदर्भ में कि जैसे महाधिवक्ता जो देखा जाए तो वह भारत का दूसरा महाविधि अधिकारी होता है और इसकी जो नियुक्ति की गई है या फिर इनका जो प्रमुख कार्य होता है वह महान्यायवादी की सलाह करना होता है या सहायता देना होता है, जिसका पद संवैधानिक ना होकर यह वैधानिक होता है। और महान्यायवादी का सब जो आपका पद है वह अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत है। और भारत में जो अपर महाधिवक्ता की भी नियुक्ति की जाती है, जिसका पद भी आपका वैधानिक होता है, ना कि संवैधानिक। और यह जो कार्य होते हैं वह महाधिवक्ता की सलाह के लिए, इनका सहायता के लिए इनकी नियुक्ति की जाती है। तो अपर महाधिवक्ता की नियुक्ति महाधिवक्ता की सलाह के लिए की जाती है और महाधिवक्ता की नियुक्ति महान्यायवादी की सहायता के लिए की जाती है। तो इस तरीके की ये चयन प्रक्रिया के तौर पर कार्य करती है। यहाँ पर ये आपका जो चैप्टर मतलब कि अध्याय एक था वो फिनिश होता है। अध्याय एक के अंतर्गत आपके राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, महान्यायवादी आते हैं। अब आता है अध्याय दो जो कि भाग पाँच का है, जिसमें आपकी संसद और आपकी संघीय पार्लिया विधायिका या जिसे संसद कहा जाता है या पार्लियामेंट कहा जाता है, इसके संदर्भ में आता है। संसद जो देखा जाए वह केंद्र सरकार का विधायी अंग होता है और संसदीय प्रणाली जिसे सरकार का वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहा जाता है। अनुच्छेद उन्यासी से 122 में संसद के गठन, संरचना, अवधि, प्रक्रिया, अधिकारियों एवं विशेषाधिकारों व शक्ति के आदि के बारे में यह वर्णन करता है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्यासी में संसद के गठन की बात की गई है, जिसमें संविधान के अनुसार संसद के तीन अंग होते हैं। पहली तो राष्ट्रपति, दूसरे लोकसभा और तीसरी राज्यसभा होती है। तो इस तरीके से आपने अभी राष्ट्रपति के बारे में देखा हुआ है। जो राष्ट्रपति जो होते हैं वह संसद के अभिन्न अंग के तौर पर कार्य करते हैं और आपके लोकसभा एवं राज्यसभा इसके दो अंग अलग होते हैं। तो ये तीनों अंगों को मिलाकर संसद का निर्माण होता है। चलिए तो सबसे पहले इसमें राज्यसभा के बारे में बात की जाए तो राज्यसभा के संदर्भ में देखा जाए तो राज्यसभा जो होती है वह प्रत्येक राज्य में कितने सदस्य होंगे, इसके लिए अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया आदि में प्रचलित समान प्रतिनिधित्व के सिद्धांत को नहीं अपनाया गया, बल्कि इसमें राज्य विशेष की जनसंख्या को आधार बनाया गया। संविधान सभा में केंद्र या राज्य दोनों स्तरों पर द्वितीय सदन के निर्वाचन के लिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत को अपनाया गया और इसके तहत राज्य विधायिकाओं में या विधानसभाओं में निर्वाचित सदस्य या मनोनीत सदस्य नहीं बल्कि आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति द्वारा एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर राज्यसभा के सदस्यों का चयन किया गया।
सभी संघ राज्य क्षेत्रों में राज्यसभा के प्रतिनिधित्व नहीं किया गया और संविधान के सातवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में यह व्यवस्था दी गई है कि राज्यसभा में संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि ऐसी रीति से चुने जाएंगे जो कि संसद द्वारा विधि द्वारा सुनिश्चित हो और संसद ने इस शक्ति का प्रयोग करते हुए जम्मू कश्मीर को चार, दिल्ली को तीन, पुदुचेरी को एक स्थान आवंटित किए गए हैं। तो इस तरीके से राज्यसभा में स्थान आवंटित किए गए हैं। संसद ने 2003 में लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन को संशोधित करते हुए निवास संबंधी शर्त को हटा दिया गया और इसी संसद के अधिनियम संशोधन के माध्यम से राज्यसभा के चुनाव के लिए खुले मतदान की व्यवस्था निर्धारित की गई और इसके पहले जो मतदान होता था तो वह गुप्त मतदान तकनीक के आधार पर मतदान प्रक्रिया संपन्न कराई जाती थी। अब आता है राज्यसभा की सदस्यता की शर्तों के बारे में बात की जाए तो पहला तो आता है कि राज्यसभा का सदस्य होने के लिए भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु कम से कम तीस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, उसे किसी भी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, जैसे कि किसी प्रयोजन में राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों के लाभ का पद नहीं माना गया। प्रत्याशी को अनुमुक्त दिवालिया या विकृत मस्तिष्क का नहीं होना चाहिए, मतलब कि विकृत मस्तिष्क दिवालिया नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से इसकी ये शर्तें हैं। फिर आते हैं कि राज्यसभा और उसके सदस्यों के कार्यकाल के बारे में बात की जाए तो राज्यसभा के सदस्यों का प्रश्न है कि यह एक स्थायी सदन है। स्थायी सदन कहने का अर्थ होता है कि राज्यसभा का विघटन नहीं होता है। इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोकसभा और राज्यसभा में कौन सा सदन होता है जो एक स्थायी सदन है, या फिर इसमें किस तरीके से राज्यसभा का विघटन होता है। तो ये इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है। तो राज्यसभा जो है वह एक स्थायी सदन है, लोकसभा आपका अस्थायी सदन है। राज्यसभा स्थायी सदन के कहने का अर्थ होता है कि राज्यसभा का विघटन नहीं होता, बल्कि उनका एक कार्यकाल निश्चित होता है जो कि प्रत्येक छः वर्षों के लिए चुना जाता है। प्रत्येक छः वर्षों के लिए चुना जाता है और प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य जो होते हैं वह सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उतने ही नए सदस्यों का निर्वाचन होता है। मतलब कि इसके जो दो एक तिहाई सदस्य होते हैं वह सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उतने ही सदस्यों का फिर से निर्वाचन कर लिया जाता है। मतलब कि एक सतत प्रक्रिया के तौर पर यह कार्य करता है। अब आता है लोकसभा। लोकसभा जो देखा जाए तो संसद का लोकप्रिय सदन उसको लोकसभा कहा जाता है, जिसे हाउस ऑफ the people के नाम से जाना जाता है। या मोटे तौर पर कहा जाए तो यह इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन्स की एक संकल्पना है। मतलब कि जिस तरीके से इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन्स होता है उसी तरीके से भारत में हाउस ऑफ the people के नाम से लोकसभा आता है। कुछ दृष्टि में देखा जाए तो अमेरिका की प्रतिनिधियों सभा के समान भी माना जाता है और इसे निम्न सदन कह दिया जाता है। हालांकि संविधान में ऐसी अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है। मतलब कि जो आपका राज्यसभा है उसे उच्च सदन कहा जाता है, एक आमतौर बोलचाल की भाषा में लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। लोकसभा के गठन के संदर्भ में देखा जाए तो इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में लोकसभा के गठन से संबंधित प्रावधान दिया गया है और कुछ अन्य अनुच्छेदों में लोकसभा के गठन के निर्देश भी प्राप्त होते हैं। इनके अनुसार लोकसभा में अधिकतम पाँच सदस्य होते हैं, जिनमें से 530 सदस्य राज्यों से, जबकि 20 सदस्य जो होते हैं संघ राज्य क्षेत्रों से होते हैं। और इसमें एक तरीके से देखा जाए तो पहले दो मनोनीत सदस्य होते हैं थे, लेकिन 104वां संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के तहत आंग्ल भारतीय सदस्य के प्रतिनिधि संबंधी प्रावधान को समाप्त कर दिया गया और इसके तहत 25 जनवरी 2020 के बाद गठित होने वाली लोकसभा में अधिकतम दो संख्या में 550 सदस्य चुने जाएंगे। तो टोटल इसमें 550 अभी होने लगे हैं, पहले पाँच सौ बावन हुए रहते थे, जिसमें एंग्लो इंडियन समुदाय को आपके भारत 2019 में जो संशोधन अधिनियम हुआ था उसके अंतर्गत हटा दिया गया है। वर्तमान में यह सदस्य संख्या 543 है, जिसमें 524 सदस्य जो होते हैं वह संघ राज्य क्षेत्रों से है, जबकि 19 सदस्य पाँच सौ तैंतालीस चौबीस सदस्य राज्यों से हो और 19 सदस्य संघ राज्य क्षेत्रों से आते हैं। संविधान के अनुच्छेद बयासी में कहा गया है कि प्रत्येक जनगणना के बाद विभिन्न राज्यों को लोकसभा के स्थानों का पुनः आवंटन करने के लिए और विभिन्न राज्यों के भीतर निर्वाचन क्षेत्रों को पुनः विभाजित करने के लिए संसद द्वारा प्राधिकरण की नियुक्ति की होती है और इस प्राधिकारी को परिसीमन आयोग कहा जाता है। लोकसभा क्षेत्रों के परिसीमन के बारे में बात की जाए तो इसे संविधान के अनुच्छेद इक्यासी के क्लोज दो के परिसीमन के संबंध में दो सिद्धांत बताए गए हैं, जिसमें पहला तो आता है कि प्रत्येक राज्य को लोकसभा में स्थानों के आवंटन से इस तरह से किया जाएगा कि स्थानों की संख्या उस राज्य की जनसंख्या का अनुपात उसी राज्यों के यथासाध्य एक ही होगा और इसका अर्थ होता है कि देश के प्रत्येक नागरिक को लोकसभा में यथासंभव बराबर प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। और इकतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के अनुसार अनुच्छेद इक्यासी का क्लॉज दो में एक परंतु जोड़कर यह व्यवस्था दी गई है कि जनसंख्या के अनुपात में बराबरी रखने का यह नियम उन राज्यों या संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू नहीं होगा जिनकी जनसंख्या 60 लाख से कम होती है। अनुच्छेद इक्यासी के क्लॉज दो में एक दूसरा सिद्धांत यह भी है कि प्रत्येक राज्य के भीतर प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र को इस तरह से विभाजित किया जाएगा कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या को उसको आवंटित स्थानों की संख्या के अनुपात से पूरे राज्य में यथासंभव जो एक जैसा हो। चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2000 के अनुसार अनुच्छेद इक्यासी के क्लॉज तीन में कहा गया है कि संशोधन करके सन 2000 के स्थान पर 2026 लिख दिया गया है, जिसका तात्पर्य होता है कि 2026 तक 1971 की जनगणना के आधार पर ही इसमें परिसीमन माना जाएगा। तो इस तरीके का ये चौरासीवें संविधान संशोधन के अंतर्गत ये संशोधन किया गया था। और सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के अंतर्गत प्रत्येक राज्य में लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण राज्यों को आवंटित लोकसभा के स्थानों की कुल सदस्य संख्या को न बदलते हुए उन्नीस सौ इक्यानवे के स्थान पर 2001 की जनगणना के अनुसार ही हो सकेगा। तो इस तरीके की प्रक्रिया थी। परिसीमन का प्रभाव जो होता है वह लोकसभा पर नहीं होता जो कार्यरत होती है, मतलब कि उस तरीके से यह लागू नहीं होती है।
अब आता है लोकसभा अध्यक्ष के बारे में। लोकसभा अध्यक्ष के बारे में बात की जाए तो इसका प्राथमिक कार्य लोकसभा की बैठकों का संचालन करना, कार्यवाहियों को व्यवस्थित या नियंत्रित करना होता है और संचालन संबंधी किसी भी संशय या मतभेद की अवस्था में उसका निर्णय अंतिम होता है। धन विधेयक, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निश्चय जो होता है वह लोकसभा का अध्यक्ष करता है और दोनों सदनों की किसी भी विधेयक पर गतिरोध हो जाने की स्थिति में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है और इसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा की जाती है। प्रस्ताव के पक्ष और विपक्ष में बराबर मत पड़ते हैं तो निर्णायक मत जो होता है यानी कि जो गतिरोध होता है, जैसे कि किसी के द्वारा 50-50% ये मत पड़े हैं तो इसमें आपका जो लोकसभा अध्यक्ष होगा वह एक मत दे देगा तो जिसके पक्ष में चला जाएगा। मतलब कि एक यही रेशियो होता है कि जब आपका ये फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो होता है एक तरीके से, तो इसमें आपकी ये प्रक्रिया देखने को मिलती है। तो उस टाइम पे एक निर्णायक मत के तौर पर लोकसभा अध्यक्ष एक मत दे देता है तो 50% प्लस वन का एक रेशियो हो जाता है जो कि एक निर्णायक मत के तौर पर होता है और वो लोकसभा के अध्यक्ष के संदर्भ में होता है। दसवीं अनुसूची में अर्थात कि दल बदल कानूनी विरोध में इसके तहत शक्ति दी गई है कि लोकसभा के किसी भी सदस्य में दल बदल से संबंधित शिकायत मिलने और उसकी निर्भरता के प्रश्न पर फैसला करती है और लोकसभा की आसक्ति न्यायिक पुनरावलोकन के अधीन होती है। लोकसभा की संसदीय समितियों पर नियंत्रण रखता है एवं सभी समितियों में प्रमुखों में नियुक्ति करता है, जिसमें कार्य मंत्रणा समिति, नियम समिति, सामान्य प्रयोजन समिति में वह स्वयं ही अध्यक्ष की भूमिका में होता है। लोकसभा के उपाध्यक्ष के बारे में कि लोकसभा के उपाध्यक्ष के संबंध प्राय वही होते तरीके से लागू होते हैं जिस तरीके से लोकसभा के अध्यक्ष के होते हैं। उपाध्यक्ष जो होता है वह अध्यक्ष के अधीन नहीं होता है क्योंकि उसका उत्तरदायित्व अध्यक्ष के प्रति नहीं बल्कि लोकसभा के प्रति होता है। उसे एक विशेष अधिकार भी प्राप्त होता है और यदि उसे किसी संसदीय समिति का सदस्य बनाया जाता है तो वह स्वतः ही समिति का अध्यक्ष बन जाता है। अब आता है संसद के प्रमुख नेता के तौर पर। संसद के प्रमुख नेता यानी कि लीडर ऑफ the house के बारे में इसकी चर्चा जो है वह संविधान में नहीं है, लेकिन सदनों की नियमावली में हो। सामान्यतः लोकसभा में सदन के नेता का अर्थ प्रधानमंत्री होता है और यदि प्रधानमंत्री राज्यसभा से हो तो प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद के किसी ऐसे मंत्री को जो लोकसभा का सदस्य हो लोकसभा में सदन के नेता की भूमिका के लिए मनोनीत करता है और राज्यसभा में भी सत्तारूढ़ दल या गठबंधन का एक सदस्य सदन का नेता होता है जो या तो स्वयं होता है और यदि वह राज्यसभा से है तो वह प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत कोई अन्य मंत्री जो राज्यसभा से निर्वाचित हुआ हो वह होता है। अब आता है विपक्ष के नेता यानी कि लीडर ऑफ the opposition, जो कि आप हमेशा चर्चा में मतलब ये बना ही रहता है विपक्ष के नेता के बारे में।
तो आप सुनते ही होंगे कि विपक्ष का नेता जो होता है सबसे बड़े दल का प्रमुख होता है। यहाँ पर विपक्ष का नेता या नेता विपक्ष कहा जाता है। अब आता है सचेतक या विप के बारे में कि जब कहते हैं कि विप जारी कर दी गई है, विप जारी करना चाहिए, इससे रिलेटेड आपका संसद का जब सत्र चलता है तो उस टाइम पे ये चर्चा में बना रहता है। विप जारी करने का मतलब होता है विप एक तरीके से संसद को अपने राजनीतिक दल के सदस्यों के अनुशासन रखना होता है, जिसके द्वारा यदि किसी मुद्दे पर संसद में मतदान होना है तो वह अपने दल के सदस्यों को निर्देश जारी कर सकता है और उन्हें मतदान के प्रस्ताव का समर्थन करता है, जिसमें विरोध करना या तटस्थ रहना होता है। संसद में विधि निर्माण की प्रक्रिया के बारे में बात की जाए तो संविधान के अनुच्छेद 107 से 111 तक में संसद में विधायी प्रक्रिया को शीर्षक के तौर पर दिया गया है, लेजिस्लेटर प्रोसीड्यूर को दिया गया। कोई भी कानून शुरुआत में विधेयक होता है और जब वह विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा अपेक्षित बहुमत से पारित कर दिया जाता है तो राष्ट्रपति उस पर सहमति दे दी जाती है और अधिनियम यानी कि एक्ट बन जाता है। जैसे कि आपको एक तरीके से कहें कि कोई कानून है, जैसे कोई कानून को लागू करना है, किसी भी कानून को लागू करना है, कोई हमारे द्वारा कोई प्रक्रिया रही तो उसके संदर्भ में लगता है कि इसके लिए कानून बनना चाहिए। तो इसमें ये जो कानून है उसको जब संसद के समक्ष उस विधेयक को, उसको एक विधेयक कहा जाता है यानी कि बिल कहा जाता है, उसे संसद के समक्ष रखा जाएगा। और संसद के समक्ष जब रख दिया तो उसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों के द्वारा जब प्रस्ताव पारित हो गया तो वह फिर जाता है आपका राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति के पास जाएगा तो उस टाइम पे वह जब राष्ट्रपति उसको सहमति दे देगा तो वह एक अधिनियम बन जाएगा और अधिनियम को ही प्रचलित भाषा में कानून कहा जाता है। तो इस तरीके से रहता है। और संसद में प्रस्तुत किए जाने वाले विधेयक जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक तो आते हैं सरकारी विधेयक, दूसरे आते हैं गैर सरकारी विधेयक या प्राइवेट सदस्य विधेयक। सरकारी विधेयक जो होते हैं एक तरीके से वे विधेयक होते हैं जो किसी मंत्री द्वारा पेश किए जाते हैं और मंत्रिपरिषद के सदस्यों के अलावा किसी अन्य सदस्य द्वारा प्रस्तुत विधेयक प्राइवेट सदस्य विधेयक कहे जाते हैं, चाहे वह सदस्य सत्तारूढ़ दल का ही क्यों ना हो। मतलब कि जो विधेयक होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक सरकारी विधेयक, एक प्राइवेट विधेयक या निजी विधेयक। सरकारी विधेयक जो होते हैं वह किसी मंत्री द्वारा पेश किए जाते हैं और जो प्राइवेट विधेयक होते हैं उनको किसी भी सदस्य द्वारा यानी कि जो मंत्रिपरिषद का सदस्य भी नहीं है या अन्य कोई सदस्य उसके द्वारा भी इस विधेयक को पेश किया जाता है। तो इस तरीके की प्रक्रिया होती है। सदन में जो गैर सरकारी विधेयक को पेश करने के लिए एक महीने का नोटिस देना जरूरी होता है और लोकसभा में प्रायः शुक्रवार को प्राइवेट विधेयकों के लिए कुछ समय देने की परंपरा होती है। आपके प्राइवेट विधेयकों से रिलेटेड आपके UPSC में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि प्रेजेंट में कितने प्राइवेट विधेयक पेश किए गए इस सत्र में, मतलब कि एक साल में कितने प्राइवेट विधेयकों को इस बार पेश किया गया, या जो भी आपकी चर्चा का विषय बना रहता है तो उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको ये नोटिस मतलब को ये ध्यान देना है कि जो प्राइवेट विधेयक होते हैं उनको गैर सरकारी विधेयक पेश करने के लिए एक महीने का नोटिस दिया जाता है और इन्हें प्रायः एक तरीके से जो लोकसभा में प्रायः शुक्रवार के दिन प्राइवेट विधेयकों को कुछ समय दे देने की परंपरा होती है तो उस टाइम पर इसको पेश किया जाता है। तो इस तरीके के विधेयक होते हैं। अब आते हैं साधारण विधेयक के बारे में। साधारण विधेयक में बात की जाए तो किसी भी विधेयक को जब आ, कानून बनता है तो इसके पूर्व कई चरणों से होकर गुजरना होता है। पहले नंबर पर प्रथम वाचन होता है, जिसे फर्स्ट रीडिंग के तौर पर कहा जाता है। इस चरण में विधेयक को संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जाता है। इसमें सामान्यतः विधेयक पर कोई चर्चा तो नहीं होती, लेकिन सिर्फ इसमें अनुमति प्राप्त होती है। फिर आता है द्वितीय चरण, जिसे सेकंड रीडिंग कहा जाता है, जिसके अंतर्गत विधेयक के सभी उपबंधों पर विस्तृत विचार विमर्श होता है और द्वितीय वाचन के अंतर्गत तीन उपचरणों से गुजरता है, जैसे कि साधारण बहस की अवस्था होना, दूसरा आता है समिति अवस्था और तीसरी होती है विचार की अवस्था। साधारण बहस में जिसमें स्टेज ऑफ जनरल डिस्कशन, दूसरा आता है कम्युनिटी कम्युनिटी स्टेज, तीसरी आती है कंसीडरेशन स्टेज आती है। अब आता है इसके अंतर्गत तृतीय वाचन, जो कि थर्ड रीडिंग होता है। इस चरण में सिर्फ संपूर्ण विधेयक को स्वीकार या अस्वीकार करने के संबंध में चर्चा होती है और विधेयक के अंतर्गत कोई संशोधन नहीं किया जा सकता। और जब कोई सदन विधेयक को पारित कर देता है तो पीठासीन अधिकारी उस पर सहमति प्राप्त करने के लिए दूसरे सदन को प्रेषित कर सकता है और दूसरे सदन के पास उस विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित विकल्प होते हैं। पहला तो ये कि वह विधेयक को किसी संशोधन के पारित करके प्रथम सदन को वापस भेज सकता है। दूसरा आता है कि वह विधेयक को कुछ संशोधनों सहित प्रथम सदन को वापस भेज सकता है। तीसरा आता है कि वह विधेयक को अस्वीकार कर सकता है। चौथा आता है कि वह यह कर सकता है कि विधेयक को पड़ा रहने दे और इसमें कोई कार्यवाही नहीं की, तो यह विधेयक के संदर्भ में होता है। दूसरे सदन में बिना संशोधन के जब विधेयक पारित कर दिया जाता है तो विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाता है और यदि दूसरे सदन द्वारा पेश किए गए संशोधनों में पहला सदन इसको खारिज कर देता है तो दूसरा सदन पहले सदन द्वारा भेजे गए विधेयक को खारिज कर दे तो गतिरोध की स्थिति पैदा हो जाती है और इस प्रकार से दूसरा सदन छह महीने तक विधेयक पर कोई गतिरोध या कोई कार्यवाही नहीं करता या गतिरोध नहीं पैदा होता है और इस गतिरोध को समाप्त करने के लिए राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है। संयुक्त बैठक जो होती है धन विधेयक तथा संविधान संशोधन विधेयक के मामले में नहीं हो सकती और यह सिर्फ साधारण विधेयक के वित्तीय मामलों के तौर पर भी बुलाई जाती है। संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किए गए पीठासीन अधिकारी द्वारा प्रमाणित विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, क्योंकि उसकी स्वीकृति विधेयक के अधिनियम बनने के लिए अनिवार्य होती है और अनुच्छेद 111 के तहत राष्ट्रपति के पास ऐसे विधेयक के संबंध में तीन विकल्प होते हैं। पहला तो आता है कि वह विधेयक को स्वीकार कर सकता है और उसकी स्वीकृति मिलने पर विधेयक अधिनियम बन जाता है। दूसरा होता है कि इसमें विधेयक पर अपनी रोक सकता है, जिसमें कि रोकने का अर्थ जेब वीटो अर्थात पॉकेट वीटो का होता है और इसमें प्रस्ताव संशोधन के कुछ सुझावों सहित उसे संसद के दोनों सदनों को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है और दोनों सदनों में राष्ट्रपति के सुझाव को स्वीकार या अस्वीकार करते हुए विधेयक को पुनः पारित कर देता है और राष्ट्रपति के पास अनुमति के लिए भेजते हैं और राष्ट्रपति और इस पर अनुमति देने के लिए बाध्य होता है।
अब आता है धन विधेयक के बारे में या मनी बिल के बारे में कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में बताया गया है कि कोई भी विधेयक धन विधेयक तब माना जाएगा जब उसे निम्नलिखित में से कोई एक या एक से अधिक या सभी विषयों से जुड़े प्रावधान होंगे। पहला तो किसी कर को लगाया जाना या समाप्त किया जाना चाहिए या परिवर्तित किया जाना या निर्मित किया जाना चाहिए। दूसरा आता है कि भारत सरकार द्वारा धन उधार लेने से संबंधित विधि का संशोधन या विनिमय होना चाहिए। तीसरा आता है कि भारत की संचित निधि या आकस्मिकता निधि में धन जमा करना और उसमें धन निकालना और धन की अभिरक्षा से संबंधित प्रावधान बनाना होता है। भारत की संचित निधि से धन का विनियोग होना, किसी व्यय को भारत की संचित निधि पर भारत व्यय घोषित करना या किसी व्यय की रकम को बढ़ाना होता है। और भारत की संचित निधि या भारत के लोक लेखा में से कोई धन प्राप्त करने या संघ राज्य क्षेत्रों के लेखों की जांच से जुड़े विषय होते हैं। उपयुक्त बिंदुओं पर देखा जाए तो किसी भी विषय से कोई अन्य विषय नहीं होगा। अनुच्छेद 110 के क्लॉज दो में स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि केवल वो ही विधेयक धन विधेयक नहीं समझा जाएगा। पहला कि उसमें उसका संबंध किसी जुर्माने या अन्य आर्थिक दंड के साथ हो और दूसरा कि उसका संबंध किसी सेवाओं या लाइसेंसों या फीसों के साथ हो। तो इस स्थिति में ये विधेयक जो है वह नहीं समझे जाएंगे। साथ ही साथ एक और इसके संबंध में आता है कि यह स्थानीय प्राधिकारी या निकाय या स्थानीय प्रयोजन के लिए कोई कर लगाने, हटाने, परिवर्तित करने या विनियमित करने से संबंधित तो वहाँ पर धन विधेयक वह विधेयक नहीं कहलाएगा। अनुच्छेद 110 का क्लॉज तीन में स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि यदि प्रश्न उठता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तो इसमें जो निर्णय होगा अंतिम निर्णय लोकसभा अध्यक्ष का होगा और इसे किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। और अनुच्छेद 117 में कहा गया है कि धन विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश से ही लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, बल्कि राज्यसभा में नहीं। यदि किसी कर को कम करने या हटाने के लिए किसी विधि में संशोधन किया जाना है तो ऐसे मामले में राष्ट्रपति की सिफारिश की जरूरत नहीं होगी। सभी धन विधेयक सरकारी विधेयक ही होते हैं। अब आता है राष्ट्रपति की अनुमति के संदर्भ में कि अनुच्छेद 111 के तहत कहा गया है कि धन विधेयक के मामले में राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं है कि वह उसे संसद के पुनर्विचार हेतु लौटा सकता है। उसके पास सिर्फ दो विकल्प होते हैं। पहला तो ये कि यह वह उस पर स्वीकृति दे दे या दूसरा कि यह वह विधेयक को रोक ले और साधारण वह विधेयक को स्वीकृति दे देता है। अब आता है वित्तीय विधेयक के संदर्भ में, जिसे फाइनेंशियल बिल कहा जाता है। वह एक तरीके से उन सभी विधेयकों को कहते हैं जिनका संबंध वित्त से जुड़े मामलों में होता है, जैसे कि सरकार के राजस्व या व्यय से संबंधित विधेयक और किसी कर को लगाना या उनमें परिवर्तन करना आदि वित्तीय विधेयक के सामान्य विषय होते हैं। और हर धन विधेयक वित्तीय विधेयक होता है, किंतु हर वित्तीय विधेयक जो होता है वह धन विधेयक नहीं होता है। ऐसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कोई विधेयक धन विधेयक होता है या नहीं, या कोई धन विधेयक धन वित्तीय विधेयक होता है या नहीं। तो एक तरीके से समझा जाए तो जो धन विधेयक होते हैं वह वित्तीय विधेयक होता है, लेकिन हर वित्तीय विधेयक जो होता है वह धन विधेयक नहीं होगा। अभी आपने अनुच्छेद इसके जो क्लॉज रहे उनके अंतर्गत आपने इसके डिफ्रेंसिएशन को भी देखा कि कौन सा विधेयक धन विधेयक नहीं होगा।
वित्तीय विधेयक के संदर्भ में राष्ट्रपति विधेयक की स्वीकृति भी दे सकता है, रोक भी सकता है, चाहे तो संसद के कुछ सुझावों के साथ पुनर्विचार के लिए वापस भी भेज सकता है। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के संदर्भ में देखा जाए तो संयुक्त बैठक निम्नलिखित तीन स्थितियों में बुलाई जाती है। पहली स्थिति तो आती है कि एक सदन में पारित कोई विधेयक दूसरे सदन में अस्वीकार कर दिया गया हो और यदि किसी विधेयक में किए जाने वाले संशोधनों के संदर्भ में दोनों सदन अंतिम रूप से असहमत हो गए हो और यदि दूसरे सदन में विधेयक प्राप्त होने की तारीख छः महीने पूरे तक विधेयक पारित न किया गया हो तो ये प्रमुख सिचुएशन होती है जब विधेयक के संदर्भ में आती है। यदि लोकसभा का विघटन के कारण कोई विधेयक व्यवगत या लैप्स हो जाए या समाप्त हो जाए या उसे पारित करने के उद्देश्य से संयुक्त बैठक आयोजित नहीं की जाती है तो इस राष्ट्रपति ने इतने दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने से आशय होता है कि सूचना दे दी हो या उसके बाद लोकसभा का विघटन हो गया हो तो जो विधेयक होगा वह लैप्स नहीं होगा, यानी कि विपगत नहीं होगा और उसके संबंध में संयुक्त बैठक हो सकेगी। और एक नियम यह भी होता है कि राष्ट्रपति संयुक्त बैठक बुलाने की घोषणा कर दी है तो उसके बाद भी कोई भी विधेयक उस विधेयक में कार्यवाही नहीं कर सकता। संयुक्त बैठक की कार्यवाहियों का संचालन उसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है और लोकसभा के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा का उपाध्यक्ष जो होता है वह संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है और उपाध्यक्ष की भी अनुपस्थिति में जो राज्यसभा को उपसभापति इसकी भूमिका निभाता है और वह भी ना हो तो बैठक में उपस्थित सदस्यों द्वारा निर्णय लिया जा जाता है कि इसकी अध्यक्षता कौन करेगा। तो इस तरीके से बैठकों की अध्यक्षता के संदर्भ में होता है। और संयुक्त बैठक की कार्यवाही लोकसभा के नियमों के अनुसार संचालित होती है, जबकि राज्यसभा के नियमों के अनुसार नहीं होती है। संयुक्त बैठक में सिर्फ उन बिंदुओं पर विचार किया जाता है जिनके कारण अंतिम रूप से विधेयक पर असहमति उत्पन्न हुई हो और संयुक्त बैठक द्वारा विधेयक द्वारा मूल विधेयक में सिर्फ दो तरह के संशोधन किए जाते हैं। पहला संशोधन तो आता है कि उसे संशोधन को जिनका संबंध असहमति के बिंदुओं पर समाधान करने से होता है और दूसरा आता है कि वे संशोधन जो विधेयक को पारित करते हुए विलंबन के कारण जरूरी हो गए हैं। तो ये दो सिचुएशन होती है जिनके आधार पर किसी विधेयक में संशोधन किए जाते हैं। अब आता है संसद में बजट प्रक्रिया संदर्भ में कि संविधान के बजट के लिए वार्षिक वित्तीय विवरण अभिव्यक्त किया गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि राष्ट्रपति को यह कर्तव्य सौंपा गया है कि प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए भारत सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्ययों के संसद के सदस्यों, दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा प्रस्तुत कराएगा। बजट पेश करने में कुछ दिन पूर्व सरकार को दोनों सदनों के समक्ष आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत करती है, जिससे पता चलता है कि पिछले वित्तीय वर्ष में सरकार के बजट अनुमान किस हद तक सही हैं। और बजट दो तरह से व्यय अलग अलग दिखाए गए हैं, जैसे कि पहला कि भारत की संचित निधि पर भारित व्यय, जिसे expenditure charge on the consolidated fund of India. दूसरा आता है भारत की संचित निधि से किए जाने वाले व्यय, यानी कि expenditure to be incurred from the consolidated fund of India, इसके अंतर्गत आता है।
इन दोनों में अंतर होता है कि संचित निधि पर भारित व्ययों के संदर्भ में कोई मतदान नहीं कराया जाता है, पर इस पर चर्चा होती है। शेष व्ययों के व्यय में संसद में चर्चा तो होती है, लेकिन उनका लोकसभा मतदान द्वारा पारित होना भी जरूरी होता है। भारित व्ययों में ऐसे व्यय शामिल किए जाते हैं जो संवैधानिक पदों पर आसीन व्यक्तियों पर वेतन आदि से जुड़े होते हैं या फिर भारत सरकार की साख को प्रभावित करते हैं और इन व्ययों को राजनीतिक दबावों से दूर रखने की व्यवस्था की गई है और इन पर मतदान नहीं होगा। बजट पारित करने की प्रक्रिया के बारे में कि संसद बजट पारित करने की प्रक्रिया को सामान्यतः सात चरणों से होकर गुजरती है। पहली तो आती है कि बजट के प्रस्तुतिकरण के संदर्भ में कि बजट सर्वप्रथम लोकसभा में पेश किया जाता है, उसके बाद राज्यसभा में। बजट पर जो आम बहस होती है इस पर पेश होने के तीन चार दिन तक लोकसभा में उस पर समग्र रूप से विचार किया जाता है। फिर लेखानुदान पारित किया जाता है, जिसमें अभी तक लोकसभा अपने स्थगन के पहले आगामी अप्रैल और मई महीने में एक विधेयक पारित करती है, है थी ताकि सरकार जरूरी खर्चे करने से समस्या न, न आए और उससे साल भर कुल खर्चों के अनुमान में एक बटे छः राशि दो महीने के व्यय के लिए सरकार को दी जाती है। इसे ही लेखानुदान के नाम से जाना जाता है। नोट के तौर पर देखा जाए तो बजट की तारीख में हुए बदलाव के कारण लेखानुदान के माध्यम से विनियोग की मांग पर आवश्यकता पर अंकुश लगाने की आशा है। विभागीय समितियों द्वारा मांगों की जांच के संदर्भ में कि अभी तक व्यवस्था के अंतर्गत लेखानुदान पारित होने के बाद सदन तीन चार सप्ताहों के लिए स्थगित हो जाता था और इस समय संसद की विभागीय समितियां विभिन्न मंत्रालयों द्वारा पेश की गई अनुदान संबंधी मांगों का विस्तार की जांच करती हैं और रिपोर्ट तैयार करती हैं। फिर अनुदान संबंधी मांगों पर मतदान होता है, जिसमें इस चरण में विभागीय स्थायी समितियों में रिपोर्टों के आधार पर लोकसभा में प्रत्येक मंत्रालय की मांगों पर मतदान होता है और मतदान की यह शक्ति सिर्फ लोकसभा के पास होती है और राज्यसभा के पास नहीं। मतदान सिर्फ उन मांगों पर होता है जो भारत व्ययों से अलग होती है। अब आते हैं कटौती प्रस्ताव के बारे में। आमतौर पर विपक्षी दल जो होते हैं वह अनुदान संबंधी मांगों के प्रति असहमति व्यक्त करने के लिए सरकार की मांगों के प्रति असहमति व्यक्त करने का एक तरीका कटौती प्रस्ताव पेश किया जाता है। कटौती प्रस्ताव लाने के लिए कुछ नियमों का पालन करना जरूरी होता है, जैसे कि उदाहरण के तौर पर सिर्फ यह सिर्फ एक मांग से ही संबंधित होनी चाहिए और एकाधिक से नहीं। इसमें संचित निधि पर भारित व्यय के संबंध में कटौती की मांग नहीं होनी चाहिए और तथा कोई ऐसा विषय नहीं होना चाहिए जो केंद्र सरकार के कार्य क्षेत्र से बाहर हो। कटौती जो होती है मुख्यतः तीन तरीके की होती है। पहली तो आती है नीतिगत कटौती, दूसरी आती है आर्थिक कटौती, तीसरी आती है सांकेतिक कटौती। नीतिगत कटौती के अंतर्गत आता है कि इस प्रस्ताव का उद्देश्य सरकार की नीति के प्रति असहमति व्यक्त करना है, जिसमें एक करोड़ रुपये की कटौती का प्रस्ताव है। फिर आती है आर्थिक कटौती का प्रस्ताव, जिसमें नीति की प्राप्ति नहीं बल्कि मांगी गई राशि के प्रति असहमति व्यक्त की जाती है और इसमें थोड़ी बहुत मात्रा में कटौती प्रस्तावित होती है। तीसरी आती है सांकेतिक कटौती, जिसका उद्देश्य सिर्फ अपनी असहमति का प्रदर्शन करना होता है और इसमें सौ रुपये तक की कटौती प्रस्तावित की जाती है। अब आते हैं विनियोग विधेयक के बारे में या अप्रोप्रिएशन बिल के बारे में कि संविधान के अनुच्छेद 114 के अंतर्गत कहा गया है कि संचित निधि में से कोई भी राशि विनियोग अधिनियम के माध्यम से ही निकाली जा सकेगी और इसे किसी और तरीके से नहीं।
विनियोग विधेयक में संचित निधि से निकाली जाने वाली रकम का प्रत्येक मद या प्रयोजन का अनुसार उल्लेख होता है और विनियोग विधेयक धन विधेयक होता है, इसलिए उस पर धन विधेयक के सभी नियम लागू होते हैं। अब आता है वार्षिक वित्त विधेयक, जो एक तरीके से आगामी वित्त वर्ष के संबंध में सरकार के बजट संबंधी प्रावधानों को लागू करने के लिए एक धन विधेयक वित्त मंत्री के बजट भाषण के लिए लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, जिसे वार्षिक वित्त विधेयक कहा जाता है। अब आता है विभिन्न प्रकार की निधियों के बारे में, जिसमें पहली आती है भारत की संचित निधि, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में कहा गया है कि भारत सरकार को प्राप्त होने वाला सारा राजस्व या ऋण की अदायगी से प्राप्त होने वाला सारा धन इसी में जमा कराया जाएगा और भारत सरकार के सभी खर्चे भी इसी निधि के माध्यम से होते हैं। इस निधि में से कोई भी धन या निकाल किया जा सकता है और उसे संसद में विनियोग अधिनियम में अनुरूप पूरक अनुदान या संबंधी अधिनियम पारित करना होता है। तो अगर संचित निधि से किसी भी तरीके का धन निकालना है तो संसद के में विनियोग विधेयक को या अनुपूरक अनुदान विधेयक संबंधी अधिनियम पारित कराना आवश्यक होगा। संवैधानिक पदों पर आसीन पदाधिकारियों के वेतन भत्ते इत्यादि इसी पर निर्भर होते हैं और ऐसे व्ययों को भारित व्यय कहा जाता है जिनके उनके संबंध में लोकसभा में मतदान नहीं होता है। अब आता है भारत की लोक लेखा समिति, जिसे पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया कहा जाता है, जिसकी चर्चा भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में की गई और संचित निधि में जो राशियां शामिल हैं उनके अलावा सार्वजनिक राशियां भारत के लोक लेखा में जमा होती हैं और मोटे तौर पर इनका संबंध बैंक जमा राशियों, बचतों, भविष्य निधि जमा राशियों इत्यादि से होता है। इस खाते से धन निकालने के लिए सरकार को संसद की मंजूरी की आवश्यकता नहीं होती है। अब आती है भारत की आकस्मिकता निधि, जो कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में संसद को यह अधिकार दिया गया है कि वह भारत की आकस्मिकता निधि के नाम से ज्ञात होने वाली एक निधि की स्थापना करेगी, जिसका उद्देश्य यह होता है कि जब तक आकस्मिक खर्च के लिए संसद ने सरकार को प्राधिकृत ना किया हो तब तक राष्ट्रपति उसमें आवश्यक धनराशि सरकार को अग्रिम तौर पर दे सकेगा और यह निधि राष्ट्रपति के अधिकार में रहती है और इसे संचालित करने के लिए संसदीय कार्यवाही की आवश्यकता नहीं होगी। और अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के द्वारा प्राप्त अधिकारों के अनुसार संसद उन्नीस सौ पचास में भारत की आकस्मिकता निधि अधिनियम पारित किया जाता है और तब उसकी आकस्मिकता निधि अस्तित्व में और राष्ट्रपति की ओर से भारत सरकार का वित्त सचिव इसका संचालन करता है। अब आता है संसद के सत्र, सत्रावसान और लोकसभा के विघटन के बारे में। सबसे पहले तो आता है संसद के सत्र को आहूत करने के संदर्भ में कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचासी के क्लॉज एक में कहा गया है कि राष्ट्रपति समय समय पर संसद के प्रत्येक सदन को या ऐसे समय स्थान पर अधिवेशन के लिए बुलाएगा जिसे वह उचित समझे। संसद के दो सत्रों के मध्य किसी भी स्थिति में छह महीने से अधिक का अंतराल नहीं होता है, जिसका तात्पर्य होता है कि वह कम से कम दो बार संसद का सत्र होना ही चाहिए। संसद के सत्र में के संदर्भ में देखा जाए तो संसद के सत्र में के तात्पर्य प्रथम बैठक से सत्रावसान के बीच की अवधि होती है। भारत में साधारणतः वर्ष में तीन बार संसद के सत्र आयोजित होते हैं। पहला बजट सत्र, दूसरा मानसून सत्र, तीसरा शीतकालीन सत्र। बजट सत्र जो होता है फरवरी से मई तक होता है, मानसून सत्र जुलाई से सितंबर और आपका शीतकालीन सत्र नवंबर से दिसंबर में होता है। लेमडक सत्र जो होता है वह एक तरीके से इस तरीके की जो शब्दावलियाँ सत्रों से रिलेटेड है वो भी आपके एग्जाम में पूछी जाती है कि लेमडक सत्र क्या है, या फिर तीन चार तरीके के सत्र दे दिया, स्थगन, सत्रावसान, लेमडक सत्र, चार पांच उसको दे दिया तो उसमें से बता दिया कि इनमें से कौन कौन से कथन आपके सही हैं, कि एक कथन सही है, दूसरा का दो कथन सही है, तीन कथन। तो इस तरीके से इनकी डेफिनेशन को आपको याद करना है और समझ के रखना है कि लेमडक सत्र जो होता है नई लोकसभा के चुनाव के बाद पुरानी लोकसभा के अंतिम सत्र के लिए बैठना होता है। इस बैठक में सदस्य नई लोकसभा के लिए नहीं चुने गए और उन्हें लेमडक कहा जाता है। स्थगन या एडजॉर्नमेंट के बारे में, स्थगन जो होता है वह बैठक में अस्थायी तौर पर निलंबित करना होता है। सदन को स्थगित करने की शक्ति सदन के पीठासीन अधिकारी के पास होती है और स्थगन का प्रस्ताव सदन में विचाराधीन किसी विधेयक के प्रस्ताव पर नहीं पड़ता, अर्थात उन सभी मामलों पर अगली बैठक पर विचार भी किया जा सकता है। कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि सदन की पीठासीन अधिकारी सदन को स्थगित तो करे किंतु सदन की पुनः एकत्रित होने के संबंध में कोई घोषणा नहीं करती है। इस प्रकार के स्थगन को अनिश्चित काल के लिए स्थगन या साइन डाई स्थगन कहा जाता है। जब सदन एक निश्चित स्थगन के लिए काल के लिए स्थगित हो जाता है तब भी पीठासीन अधिकारी के पास यह शक्ति रहती है कि वह सदन को निर्धारित समय के पहले भी बुला ले। सत्रावसान के बारे में कि सत्रावसान का अर्थ जो होता है वह संसद के किसी सत्र को समाप्त करना। सत्रावसान सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा नहीं बल्कि राष्ट्रपति के द्वारा घोषित होता है। राष्ट्रपति के पास यह अधिकार भी है कि वह सत्र के दौरान सत्रावसान को घोषित करे। विघटन के बारे में कि विघटन सत्रावसान से अलग होता है। सत्रावसान सदन के एक सत्र को समाप्त करता है जबकि विघटन जो होता है वह सदन को ही समाप्त कर देता है। विघटन सिर्फ लोकसभा का होता है, राज्यसभा का नहीं, क्योंकि राज्यसभा जो है वह एक स्थायी सदन है। लोकसभा का विघटन करने की शक्ति भारत के राष्ट्रपति को दी गई है और संविधान के अनुच्छेद पचासी के क्लॉज के अंतर्गत दो के अंतर्गत कहा गया है कि राष्ट्रपति समय समय पर लोकसभा का विघटन कर सकेगा। और लोकसभा के विघटन के दो कारण होते हैं। पहला तो एक कि इसका कार्यकाल पूरा हो गया हो, दूसरा कि यदि राष्ट्रपति किसी विशेष कारण से कार्यकाल पूरा होने से पहले ही लोकसभा को विघटित करने का निर्णय करे तो ऐसा तब होता है जब सरकार विश्वास या अविश्वास प्रस्ताव या किसी अन्य नीति विषयक प्रश्न पर लोकसभा में पराजित हो जाती है और राष्ट्रपति को उसी लोकसभा में नई सरकार के गठन का व्यवहारिक प्रतीत नहीं होता है। विघटन विधेयकों की आदि पर प्रभाव के बारे में देखा जाए तो लोकसभा का विघटन होने पर इससे जुड़े सभी कार्य जैसे विभिन्न प्रस्ताव, संकल्प, नोटिस इत्यादि समाप्त हो जाते हैं और उनमें लोकसभा को फिर से लाना जरूरी होता है। किंतु कुछ लंबित विधेयक और कुछ आश्वासन इत्यादि विधेयक विघटन समाप्त नहीं होते हैं। तो जब आपकी लोकसभा मतलब कि जो जिस तरीके से अभी है आपकी नई लोकसभा का गठन होना है, लोकसभा का चुनाव हो रहा है, तो इसके संदर्भ में जो जो आपके पहले के जो आपके विघटन वाले मतलब कि जो जो विधेयक हैं उनके संदर्भ में है कि ये आपके समाप्त हो जाएंगे और कुछ जो होंगे समाप्त नहीं होंगे। इनका प्रभाव दूसरी जब लोकसभा बनेगी, नई लोकसभा, तो उस टाइम पर भी दिखाई देगा। लोकसभा के विघटन विभिन्न विधेयकों की स्थिति में निम्नलिखित बिंदुओं पर समझ सकते हैं, जैसे कि जो विधेयक लोकसभा में लंबित होते हैं वे सभी व्यवगत या समाप्त हो जाते हैं और उनकी शुरुआत चाहे लोकसभा में हुई हो या राज्यसभा में हुई हो, वह पारित होने के बाद लोकसभा पहुंचे हों। मतलब कि जो अभी लोकसभा में प्रेजेंट में जितने भी विधेयक पेंडिंग में पड़े हुए हैं, तो जब आपकी पुनः लोकसभा पारित मतलब बनेगी तो उस टाइम पे जो अभी के जो विधेयक हैं वह पेंडिंग में नहीं रहेंगे, वो मतलब कि उनका मतलब कि उनकी वहाँ पर कोई शुरुआत नहीं होगी, चाहे उनका जो शुरुआत राज्यसभा में हुई हो या लोकसभा में। फिर दूसरी सिचुएशन आती है कि विधेयक जो होते हैं वह लोकसभा से पारित हो चुके हों लेकिन राज्यसभा में लंबित हो, उनका भी विघटन होने पर व्यक्तिगत या समाप्त हो जाते हैं। तो इस तरीके के भी विधेयक होते हैं, जैसे कि कुछ अभी विधेयक होंगे कि लोकसभा के द्वारा तो पास कर दिए जाएंगे लेकिन राज्यसभा में वो पास नहीं किए गए हैं, तो वो विधेयक भी समाप्त हो जाएंगे। तीसरी सिचुएशन आती है कि जो विधेयक राज्यसभा में शुरू किए गए हों, राज्यसभा में ही लंबित हो तथा लोकसभा द्वारा पारित नहीं किए गए हैं, उनका विघटन नहीं होगा। मतलब कि अभी जैसे कोई विधेयक है उसको सबसे पहले लोकसभा में ना पेश करके आपका राज्यसभा में पेश किया गया है। राज्यसभा में जब पेश किया गया है तो राज्यसभा में ही वह अभी लंबित है। जब वह लंबित है तो अभी लोकसभा से उसका कोई लेना देना नहीं है, तो वह विधेयक आपके समाप्त नहीं होंगे। और एक सिचुएशन आती है कि यदि कोई विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित किया जा चुका है और राष्ट्रपति को अनुमति के लिए भेज दिया गया है तो वह लोकसभा के विघटन पर समाप्त नहीं होगा। तो इस तरीके की सिचुएशन में ये समाप्त नहीं होगा। और जो विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजा गया है किंतु राष्ट्रपति द्वारा संसद को पुनर्विचार के लिए लोक हटा दिया गया है तो वह भी लोकसभा में पर समाप्त नहीं होगा विघटन पर। और यदि विधेयक को संसद के दोनों सदनों में गतिरोध हो रहा है और राष्ट्रपति उसके संबंध में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाए जाने की आशय की सूचना दे दी है तो वह विधेयक लोकसभा के विघटन में समाप्त नहीं होगा। तो ये इस तरीके की सिचुएशन होगी जिसमें यह विधेयक पास मतलब समाप्त होंगे और नहीं होंगे। संसद के कामकाज के बारे में देखा जाए तो जिस समय संसद का सत्र चल रहा होता है उसमें प्रत्येक कार्य दिवस एक अधिवेशन होता है और इस अधिवेशन को समय के हिसाब से इसे निम्न भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें पहला आता है प्रश्नकाल, जिसे क्वेश्चन आवर कहा जाता है, जो संसद के कार्य दिवस का पहला घंटा होता है, जो 11 से 12 बजे का होता है, इसे प्रश्नकाल कहा जाता है। इस समय मंत्री विभिन्न संसद सदस्यों द्वारा प्रश्नों पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देते हैं। फिर दूसरा आता है शून्यकाल या जीरो आवर, जो कि प्रश्नकाल के तुरंत बाद 12 से 1 बजे के बीच में होता है। इसमें संसद सदस्य बिना किसी पूर्व सूचना के प्रश्न उठा सकते हैं। शून्यकाल की चर्चा जो होती है संसद की प्रक्रिया संबंधी नियमों में नहीं की गई और यह भारतीय संसदीय व्यवस्था द्वारा विस्तृत किया गया एक नवाचार होता है। विभिन्न प्रस्ताव एवं संकल्प के बारे में बात की जाए तो संसद की कार्यवाही विभिन्न प्रस्तावों और संकल्पों के माध्यम से की जाती है।
प्रस्ताव और संकल्प का अर्थ जो होता है, प्रस्ताव को साधारण अर्थ में वह युक्ति जो कि संसद को गति प्रदान करती है और संसद में किसी भी कार्य से संबंधित कार्यवाही को प्रस्ताव के रूप में प्रस्तुत किया जाता है और प्रस्ताव किसी मंत्री द्वारा पेश किया जा सकता है, इसे प्राइवेट सदस्य द्वारा भी पेश किया जाता है। तो इस तरीके के ये संकल्प और प्रस्ताव का प्रमुख अर्थ होता है। नोट के तौर पर देखा जाए तो संसद का जो प्रस्ताव से भिन्न होता है, संकल्प जो होते हैं वह प्रस्ताव से भिन्न होते हैं और वह प्रस्ताव का ही एक प्रकार होता है। जो प्रस्ताव अपने आप में पूर्ण होता है उसे प्रायः ही संकल्प कहा जाता है। संकल्प में सामान्यतः किसी मत, दृष्टिकोण, राय या उद्देश्य की प्रस्तुति होती है और यह उद्देश्य के प्रति सदन की सहमति व्यक्त करता है। अब आता है विश्वास प्रस्ताव, जिसे कॉन्फिडेंस मोशन कहते हैं। जो लोकसभा की प्रक्रिया संबंधी नियमों में विश्वास प्रस्ताव का कोई प्रावधान नहीं होता है। यह प्रस्ताव मंत्रिपरिषद की ओर से लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है और इसके पारित होने का आशय होता है कि मंत्रिपरिषद को लोकसभा का समर्थन हासिल हो। अविश्वास प्रस्ताव जो एक तरीके से मूल प्रकृति ऐसी होती है कि वह विपक्ष के किसी सदस्य द्वारा लाया जा सकता है और इसमें अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए किसी विशेष आधार की आवश्यकता ना होती और ना ही अनिवार्य किसी विशेष मुद्दे में को केंद्र में रखकर लाया जाता है और इसकी विषय वस्तु मंत्रिपरिषद को लोकसभा में समर्थन हासिल नहीं होता है। और यह प्रस्ताव लोकसभा द्वारा पारित होता है और इसे अनिवार्य रूप से इस्तीफा देना होता है और यह प्रस्ताव कम से कम लोकसभा के 50 सदस्यों की समर्थन की आवश्यकता होती है। निंदा प्रस्ताव जो लोकसभा में ही लाया जाता है और विपक्ष के किसी सदस्य द्वारा पेश किया जाता है या सरकार के किसी मंत्री या मंत्रियों के समूह या संपूर्ण मंत्रिपरिषद के विरुद्ध उद्देश्यों के प्रति लाया जाता है। अब आता है विशेषाधिकार प्रस्ताव, जो कि विपक्ष के द्वारा किसी सदस्य द्वारा सदन में तब प्रस्तुत किया जाता है जब उसे लगता है कि किसी मंत्री या मंत्रियों ने संसद सदस्यों के विशेषाधिकार का उल्लंघन किया और यह प्रस्ताव लोकसभा और राज्यसभा किसी भी सदन में लाया जा सकता है। ध्यानाकर्षण प्रस्ताव, जो कि एक तरीके से सदन का कोई सदस्य अध्यक्ष या सभापति की अग्रिम अनुमति से मंत्री का ध्यान एक और विषय को आकर्षित करने के लिए यह अवलंबीय लोक महत्व का एक प्रस्ताव होता है। स्थगन प्रस्ताव, जो किसका उद्देश्य अविलंबीय लोक महत्व को किसी निश्चित मामले पर सदन में चर्चा करने के लिए नियमित कार्यवाही को स्थगित करता है, जिसमें 50 सदस्यों के समर्थन के साथ पीठासीन अधिकारी की अनुमति से यह प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाता है। अब आता है धन्यवाद प्रस्ताव, जो कि लोकसभा के प्रत्येक चुनाव के पहले सत्र की शुरुआत में और प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र की शुरुआत में राष्ट्रपति के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन के समक्ष अभिभाषण देता है। इस तरीके से होता है। और इस प्रस्ताव का पारित होना सरकार के अस्तित्व की शर्त होती है, क्योंकि इसके पारित न होने से इसका तात्पर्य सरकार ने अपना समर्थन खो दिया है। समापन प्रस्ताव, जो एक तरीके से क्लोजर मोशन को हिंदी में समापन प्रस्ताव कहा जाता है या संवरण प्रस्ताव या कटौती प्रस्ताव कहने का प्रचलन है, जिसके लिए ज़्यादा सटीक अनुवाद समापन प्रस्ताव और इस प्रस्ताव का उद्देश्य सदन में चल रही चर्चा को बीच में ही रोकना होता है। यह प्रस्ताव पारित हो जाता है तो चर्चा बीच में ही रोककर संबंधित विषय पर मतदान कर लिया जाता है। अनियत दिन वाले प्रस्ताव, जो प्रस्ताव होते हैं जो लोकसभा अध्यक्ष या चर्चा के लिए स्वीकृत किए जाते हैं और ये अभी इन पर चर्चा के लिए कोई तिथि निर्धारित नहीं है। अब आते हैं पॉइंट ऑफ द ऑर्डर प्रस्ताव, यानी एक तरीके के ये प्रस्ताव जो होते हैं वह सामान्य कार्यवाही, संसद की कार्यवाही के संचालन में सामान्य नियमों का पालन नहीं होता है तभी होते हैं। नियम 377 इसके अधीन भी मामले उठाए जाते हैं जो औचित्य प्रश्न नहीं होते तथा प्रश्नकाल, अल्पकालीन चर्चा, स्थगन प्रस्ताव या अन्य किसी प्रस्ताव में नहीं उठाया जा सकता है। विशेष उल्लेख प्रस्ताव जिसके अंतर्गत प्रश्न में लोकसभा के नियम 377 के अंतर्गत उठाए जाते हैं, इसमें राज्यसभा का विशेष रूप से उल्लेख उदाहरण उठाया जा सकता है। संविधान में संसदीय विशेषाधिकार, जिसे अनुच्छेद 105 के अंतर्गत संसदीय विशेषाधिकार है, जिसमें दो विशेषाधिकार है, अनुच्छेद 105 के क्लॉज एक के अंतर्गत अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और अनुच्छेद 105 के क्लॉज दो के अंतर्गत कार्यवाहियों के प्रकाशन का अधिकार। मूल संविधान के अनुच्छेद 105 के क्लॉज तीन में कहा गया है कि अन्य बातों में संसद के प्रत्येक सदन के और प्रत्येक सदन के सदस्यों और समितियों की शक्तियां, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियां ऐसी होंगी जो संसद समय समय पर विधि द्वारा निश्चित करे और जब संसद उन्हें निश्चित नहीं करता है तो उनकी विशेषाधिकार उन्मुक्तियां प्राप्त होंगी और इसे भारत के संविधान लागू होने के दिन हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्यों से प्राप्त थी। चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हाउस ऑफ कॉमन्स के शब्द को हटा दिया गया है और चवालीस संविधान के लागू होने के ठीक पहले संसद सदस्यों को ये प्राप्त थे। सामूहिक विशेषाधिकार जो होते हैं एक तरीके से कार्यवाही चलाने का अधिकार होता है, जिसका अर्थ होता है सदन में अपनी कार्यवाही को अपने तरीके से चलाने और वेग विनियमित करने का अधिकार होता है, जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 122 में स्पष्ट रूप पर कहा है कि प्रक्रिया संबंधी किसी कथित अनियमितता के आधार पर संसद द्वारा किसी भी कार्यवाही की वैधता के प्रश्न नहीं उठाया जाएगा, तो इसके अंतर्गत आता है। अब बाहरी व्यक्तियों के सदन से बाहर निकालने का अधिकार, जो कि या किसी भी बैठक में को गुप्त सत्र में रूपांतरित कर सकते हैं और या किसी भी बाहरी व्यक्ति को सदन के बाहर भेज सकते हैं। विशेष अधिकार हनन के संदर्भ में कि सदस्यों और बाहरी व्यक्तियों को दंड देने का अधिकार होता है। फिर आता है इसमें अपनी चार दीवारी के भीतर सभी मामलों को विनियमित करने का अधिकार होता है, जिसमें सदन को यह शक्ति प्राप्त है कि वह अपने परिसर में भीतर उत्पन्न होने वाले किसी भी विषय पर फैसला ले सकती है। साधारण वारंट द्वारा गिरफ्तार का विशेष अधिकार, जो कि संसद के प्रत्येक सदन को अपनी अवमानना का विशेष अधिकार का हनन के मामले में किसी भी व्यक्ति को जेल भेजने भेजने का अधिकार है। फिर आता है व्यक्तिगत विशेष अधिकार, जो कि संसद सदस्यों को कुछ व्यक्तिगत विशेष अधिकार होते हैं, जैसे कि सिविल गिरफ्तारी से मुक्ति का होना, कि हाउस ऑफ कॉमन के सदस्यों की तरह भारतीय संसद को भी यह अधिकार है कि उन्हें संसद के सत्र के दौरान और 40 दिन पहले 40 दिन बाद भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता और यह विशेष अधिकार सिर्फ सिविल मामलों से जुड़ा होगा। गवाह के रूप में उपस्थित होने से स्वतंत्रता की संसद का सत्र चल रहा हो जिस समय, उस समय सदस्य को किसी भी मामले में गवाही देने की अनुमति के लिए नहीं बुलाया जा सकता है। वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की संसद के सदस्य के भीतर सदन के भी संसद के भीतर नई अभिव्यक्तियों के संबंध में पूर्ण स्वतंत्र होते हैं। संसदीय समितियां जो कि दो तरीके से होती हैं, एक आती हैं स्थायी और एक आती हैं अस्थायी और तदर्थ समितियां और स्थायी और अस्थायी समितियाँ।
स्थायी समितियां जो होती हैं एक तरीके से वे समितियां होती हैं जो हमेशा अस्तित्व में होती हैं, जिनके सदस्यों का चयन प्रत्येक वर्ष या निर्धारित समय के अनुसार किया जाता है। और स्थायी समितियां दो प्रकार की होती हैं। प्रथम समितियां वर्ग में लोक लेखा समिति जैसी समितियां आती हैं जो कि लंबे समय तक संसदीय परंपरा का अंग होती हैं और दूसरे वर्ग में विभागीय समितियां स्थायी समितियां आती हैं जो दो दशक पूर्व से ही आरंभ की गई हैं। अस्थायी या तदर्थ समितियां वे समितियां होती हैं जो कि किसी प्रयोजन के लिए बनाई गई हों और जिनका प्रयोजन पूरा होने पर उनका अस्तित्व समाप्त हो जाता है, जैसे कि दो तरीके की जांच समितियां और सलाहकार समितियां होती हैं। जांच समितियों का गठन किसी तात्कालिक घटना की जांच के लिए किया जाता है और सलाहकार समितियां वह होती हैं जो किसी विधेयक इत्यादि के लिए करने गठित करने के लिए गठित होती हैं। संसद की प्रमुख समितियों में पहले नंबर पर आती है लोक लेखा समिति या पब्लिक अकाउंट ऑडिट, जो कि उन्नीस सौ चौवन पचपन तक इसे पंद्रह सदस्य होते थे, लेकिन लोकसभा में ही यह समिति का गठन होती है। और उन्नीस सौ पचपन में राज्यसभा द्वारा मांग करने पर लोकसभा के तत्कालीन अध्यक्ष जी वी मावलंकर के द्वारा इसमें सात सदस्य राज्यसभा से लिए गए, जिसमें कुल सदस्यों की संख्या प्रेजेंट में बाईस है, जिसमें पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से होते हैं। इस तरीके से इसमें यह प्रक्रिया रही और इसका मुख्य कार्य भारत के लेखों के संबंध में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा दी गई रिपोर्ट का विचार करना और सदस्यों का चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व से एकल संखवर्णीय मत पद्धति के अनुसार करना और इसके सदस्यों की सदस्यता अवधि एक वर्ष से अधिक नहीं होती, हालांकि अध्यक्ष इसके अगले वर्ष पुनः चुने जाते हैं। इस तरीके से होता है। प्राकलन समिति जो होती है लोक लेखा समिति के तरह सरकार के वित्तीय कामकाज से संबंधित होती है। ऐसा स्थायी मितव्ययिता समिति भी कहा जाता है, जिसमें तीस सदस्य होते हैं, जिसमें लोकसभा से ही होते हैं, लेकिन राज्यसभा से इससे कोई सदस्य नहीं होता। जब स्वाधीनता प्राप्ति के बाद उन्नीस सौ पचास में पहली बार तत्कालीन जॉन मथाई की सिफारिश पर पच्चीस सदस्यों के साथ इस समिति का गठन किया गया और उन्नीस सौ छप्पन में इसमें तीस सदस्य हैं, जब से इसमें कोई सदस्यों का बढ़ोतरी नहीं हुई है। संसद के सदस्यों को एक वर्ष के लिए होते हैं और समिति के अध्यक्ष चयन लोकसभा के अध्यक्ष और इसके सदस्यों द्वारा होता है और परंपरा के अनुसार समिति का अध्यक्ष जो होता है वह सत्तारूढ़ दल का होता है। लोक उपक्रम समिति जो कि एक तरीके से इसकी पहली बार कृष्ण मेनन की समिति के सुझाव के आधार पर उन्नीस सौ चौंसठ में शुरू की गई। इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं। इसमें दस लोकसभा से, पाँच राज्यसभा से और उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी संख्या बढ़ाकर बाईस कर दी गई। वर्तमान में भी बाईस है, जिसमें पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से आते हैं। इस तरीके से इसके अध्यक्ष सभापति चुनाव सदस्यों से करते हुए इसमें सभापति लोकसभा से ही होते हैं और सभी सदस्यों की सदस्यता एक वर्ष के लिए होती है और इसमें कोई भी मंत्री इसका सदस्य नहीं होता है। अब आती है विभागीय स्थायी समितियाँ। विभागीय स्थायी समितियाँ जो होती हैं लोकसभा की नियमावली समिति की सिफारिश के आधार पर उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार इन समितियों की स्थापना की गई, जिसका उद्देश्य कार्यपालिका पर संसदीय नियंत्रण के प्रभावी बनाना है। इसमें कुल सत्रह विभागीय समितियां होती हैं, जिसे 2004 में ऐसी सात और समितियां गठित की गई, जिसमें इनकी कुल संख्या 24 हो गई, जिसमें 16 जो समितियां थीं वह लोकसभा से और आठ समितियां राज्यसभा से हो गईं। इस तरीके से विभागीय समितियों का गठन किया गया और इन समितियों का मुख्य कार्य विभिन्न मंत्रालयों के अनुदानों संबंधी मांगों की जांच करना है, जिसमें सदन में जो बजट पर सामान्य चर्चा हो चुकी है तो सदन का एक निश्चित अवधि के लिए स्थगित हो जाते हैं। तो इस अवधि में ये समितियां मंत्रालय द्वारा दी गई अनुदान संबंधी मांगों पर विचार करती हैं और निर्धारित अवधि के भीतर उन मांगों के संबंध में अपनी रिपोर्ट को सौंपती हैं। तो इस तरीके की ये समितियां होती हैं। अब आता है इसमें कि इसकी कुछ सीमाएं हैं। पहली तो ये कि यह समितियां संबंधित मंत्रालय या विभाग के दैनिक कामकाज के मामले पर विचार नहीं करती और ये समितियां किसी अन्य समितियों के लिए सौंपे गए विचार विषय पर विचार नहीं करती हैं। यहाँ पर आपका संसद से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है संघ की न्यायपालिका या सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय के बारे में, जो भारतीय संविधान के भाग पाँच के अध्याय चार के अंतर्गत आता है कि अमेरिकी संविधान के विपरीत भारतीय संविधान में एकीकृत न्याय व्यवस्था की स्थापना की गई, जिसमें शीर्ष तौर पर जो शीर्ष संस्था जो है वह उच्चतम न्यायालय और उसके अधीन उच्च न्यायालय है और एक उच्चतम न्यायालय जो होता है वह उच्च न्यायालय जो होता है जो उसके अधीनस्थ न्यायालयों की श्रेणियां हैं जो कि जिला न्यायालय और अन्य अधीनस्थ न्यायालय के अंतर्गत आती हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 से एक तक उच्चतम न्यायालय के गठन, स्वतंत्रता, न्याय क्षेत्र, शक्तियाँ, प्रक्रिया आदि का उल्लेख संसद में उसके विनियमन के लिए अधिकृत है। अब आता है इसमें सबसे पहले इनके गठन के बारे में कि सर्वोच्च न्यायालय के गठन के बारे में बात करते हैं कि अनुच्छेद 124 के क्लॉज एक के अनुसार कहा गया है कि भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा जो भारत के भारत के मुख्य न्यायमूर्ति जब तक संसद विधि द्वारा अधिक संख्या में विहित नहीं करते हैं तब तक सात से अधिक राज्य न्यायाधीशों से वह मिलकर बनेगी। संसद को यह संख्या कम करने का अधिकार नहीं है, किंतु बढ़ाने का अधिकार है और अभी तक संसद ने यह संख्या छः बार बढ़ा ली है, जिसमें अभी प्रेजेंट में मुख्य न्यायमूर्ति सहित इसमें चौंतीस संख्या है, जिसमें एक मुख्य न्यायमूर्ति और तैंतीस अन्य न्यायाधीश इसके अंतर्गत आते हैं। न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में अनुच्छेद 124 के क्लॉज दो के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के और राज्यों के उच्च न्यायालय में ऐसे न्यायाधीशों के परामर्श करने के बाद जिनसे राष्ट्रपति के प्रयोजन के लिए परामर्श करना आवश्यक समझे और राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा उच्चतम न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश को नियुक्त करेगा और वह न्यायाधीश तब तक पद धारण करेगा जब तक कि पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त नहीं होगी। लेकिन मुख्य न्यायमूर्ति से भिन्न किसी न्यायाधीश की नियुक्ति की दशा में भारत में मुख्य न्यायाधीश को सदैव परामर्श किया जाएगा।
संविधान के अनुच्छेद में जो परामर्श शब्द का बार बार उल्लेख किया गया है, उनके शब्द में देखा जाए तो परामर्श जो होता है वह विभिन्न मामलों में इसके अलग अलग अर्थ होते हैं, जिसके अंतर्गत पहला तो आता है कि राष्ट्रपति पर यह अबाध्यकारी है या नहीं है, या परामर्श कितने और किन न्यायाधीशों से किया जाना चाहिए। जैसे सर्वोच्च न्यायालय में उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अंठानवे के विभिन्न मामले में इस अनुच्छेद को विस्तृत व्याख्या की गई है और इसमें प्रमुख सिद्धांतों के अनुसार न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है, जैसे कि अनुच्छेद 124 के क्लॉज दो में वर्णित परामर्श का तात्पर्य सिर्फ एक व्यक्ति के परामर्श से नहीं बल्कि अनेक न्यायाधीशों के परामर्श से होता है। मुख्य न्यायमूर्ति को सर्वोच्च न्यायालय के चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों के मंडल से परामर्श करके राष्ट्रपति के पास भेजना चाहिए और न्यायाधीशों के इस मंडल के भावी मुख्य न्यायमूर्ति की अनिवार्यता भी इसमें शामिल होना चाहिए। न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए इस मंडल में आम सहमति होनी चाहिए और निर्णय सिर्फ बहुमत से नहीं होना चाहिए, बल्कि मुख्य न्यायमूर्ति की राय का महत्व शेष न्यायाधीशों की राय के बराबर ही होता है, उससे ज़्यादा नहीं। और यदि पाँच में से दो न्यायाधीश भी इसी व्यक्ति की नियुक्ति का विरोध करेंगे तो उसके नाम की सिफारिश राष्ट्रपति नहीं भेजी जाएगी। परामर्श मंडल में शामिल सभी न्यायाधीशों की सलाह लिखित होनी चाहिए और मौखिक नहीं। मुख्य न्यायमूर्ति को अपनी सिफारिश के साथ साथ अन्य न्यायाधीशों की लिखित सिफारिशें भी सरकार को भेजनी होगी और सरकार इस मंडल की सिफारिशें मानने को बाध्य है और यदि परामर्श संबंधी प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया है तो सरकार सिफारिशें मानने के लिए बाध्य नहीं होगी। तो इस तरीके की स्थिति है। अब आता है मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति के बारे में कि मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति के संदर्भ में कोई अलग से संविधान में प्रावधान नहीं है, लेकिन अनुच्छेद एक सौ चौबीस के क्लॉज दो में मुख्य न्यायमूर्ति पर यह लागू होता है। उन्नीस सौ तिहत्तर में सभी मुख्य न्यायमूर्तियों की नियुक्ति वरिष्ठता के नियम पर आधार पर ही होती थी और उन्नीस सौ तिहत्तर और सतहत्तर में इनका दो बार वरिष्ठता नियमों का उल्लंघन किया गया और उन्नीस सौ तिरानवे में न्यायाधीशों के मामले में फैसला सुनाते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने नौ सदस्यीय संविधान पीठ ने निर्धारित किया था कि मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति जो होगी वह वरिष्ठता क्रम के आधार पर की जाएगी। तो इस तरीके से इनकी ये नियुक्ति के संदर्भ में था। और पचपन वर्ष की आयु के बाद ही सर्वोच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है और यह प्रावधान मुख्य न्यायमूर्तियों के सम्मेलन में पारित संकल्प के अनुसार प्रचलन में रहा था। न्यायाधीशों के कार्यकाल के बारे में कि अनुच्छेद 124 के क्लॉज दो में इस बात पर संकेत दिया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पैंतीस वर्ष की आयु तक अपने पद को धारण कर सकते हैं। इनकी अर्हताओं के संदर्भ में देखा जाए तो अनुच्छेद 124 के क्लॉज तीन के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए निम्नलिखित अर्हताएं होनी चाहिए। पहला कि भारत का नागरिक हो, वह निम्नलिखित तीन में से किसी एक अर्हता को पूरा करता हो कि वह किसी उच्च न्यायालय या एकाधिक उच्च न्यायालय में लगातार कम से कम पाँच वर्षों तक न्यायाधीश रहा हो, वह किसी उच्च न्यायालय या एकाधिक उच्च न्यायालयों में लगातार कम से कम दस वर्षों तक वकील रहा हो और इस अवधि में वह जोड़ी जाएगी जब वह इस दौरान जिला न्यायाधीश या उससे ऊपर किसी न्यायिक पद पर रहा हो और राष्ट्रपति की राय में पारंगत विधिवेत्ता हो।
न्यायाधीशों को हटाए जाने की प्रक्रिया के बारे में देखा जाए तो अनुच्छेद 124 के क्लॉज दो में चार में न्यायाधीशों को हटाए जाने की प्रक्रिया के संदर्भ में कुछ संक्षिप्त प्रक्रिया है, जिसमें अनुच्छेद 124 के क्लॉज पाँच में कहा गया है कि संसद विधि द्वारा न्यायाधीशों को हटाने से संबंधित प्रक्रिया के प्रावधान का एक तरीके से उपबंध करती है, जिसके अंतर्गत संसद इस शक्ति का प्रयोग करते हुए न्यायाधीश जांच अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ पारित किया गया और अनुच्छेद 124 के क्लॉज चार में इस अधिनियम को मिलाकर पढ़ें तो महाभियोग की प्रक्रिया भी इस प्रकार से है कि सबसे पहले संसद के किसी एक भी सदन में न्यायाधीश को हटाए जाने का प्रस्ताव पेश किया जाता है, जिसमें सौ सदस्यों जो लोकसभा के पचास सदस्य राज्यसभा के होंगे, साथ ही अध्यक्ष सभापति को इसको दिया जाएगा। अध्यक्ष सभापति यह निर्णय करता है कि प्रस्ताव जो है वह स्वीकार किए जाने के योग्य है या नहीं, और इस संबंध में वह ऐसे व्यक्तियों से परामर्श कर सकता है जिन्हें वह ठीक समझे और उपयुक्त सामग्री या तथ्यों पर विचार कर सकता है, और यदि वह तय करता है तो प्रस्ताव स्वीकार किए जाने के योग्य नहीं है तो प्रस्ताव भी खत्म हो जाता है। और यदि अध्यक्ष सभापति प्रस्ताव स्वीकार कर लेता है तो तीन व्यक्तियों की समिति का गठन किया जाता है, जिसमें पहला सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति होता है, दूसरा किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति और तीसरा एक पारंगत विधिवेत्ता होता है, जो कि इस समिति को यह जांच करनी होती है कि वह उक्त न्यायाधीश कदाचार का दोषी या असमर्थता से ग्रस्त है या नहीं। इस समिति के इस निष्कर्ष पर पहुंचती है कि न्यायाधीश ना तो कदाचार का दोषी होता है ना ही असमर्थ होता है और यह प्रक्रिया यहीं समाप्त हो जाती है। किंतु यदि समिति कदाचार का दोषी या असमर्थ पाती है तो मूल प्रस्ताव के साथ समिति की रिपोर्ट उसी सदन में पेश किया जाता है जहां यह प्रस्ताव शुरू होता है। इस प्रस्ताव के पारित होने की शर्त होती है कि ये दोनों सदन अलग अलग पारित होते हैं और दोनों सदनों में यह प्रस्ताव सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत और उपस्थित या मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत के द्वारा पारित होनी चाहिए। इसके बाद दोनों सदनों के पारित किए जाने के बाद प्रस्ताव राष्ट्रपति के पास भेजते हैं और राष्ट्रपति न्यायाधीश को पद से हटाए जाने का आदेश देता है। अनुच्छेद 124 के क्लॉज चार में यह शर्त दी गई है कि यह प्रक्रिया संसद के एक ही सत्र में पूरी होनी चाहिए और सर्वोच्च न्यायालय बी रामास्वामी ने इस जुड़े मामले में निर्धारित किया था, यदि न्यायाधीश को हटाए जाने की प्रक्रिया के दौरान लोकसभा भंग हो जाती है तो संकल्प जो होता है वह लैप्स नहीं होगा और यदि भारत के संवैधानिक इतिहास में किसी भी न्यायाधीश को हटाया नहीं गया है तो इस तरीके के न्यायाधीश के हटाने की प्रक्रिया है। अब आता है सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार और उसकी शक्तियों के बारे में कि सर्वोच्च न्यायालय अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट की तरह परिसंघीय न्यायालय, मूल अधिकार का संरक्षक और संविधान का अंतिम व्याख्याकार, जबकि इंग्लैंड के हाउस ऑफ लॉर्ड की न्यायिक शक्ति की तरह यह देश के सभी सिविल और आपराधिक मामलों की अपील का न्यायालय भी होता है। वह राष्ट्रपति के परामर्श देने की शक्ति भी रखता है और इसे अमेरिका और ब्रिटेन के न्यायालयों से यहाँ की यह शक्तियाँ जो हैं वो अलग हैं। सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार या शक्तियों की निम्नलिखित वर्गों में बांटा जाता है, जिसमें पहली आती है मूल या आरंभिक अधिकारिता।
मूल या आरंभिक क्षेत्राधिकार का अर्थ होता है कि यह मामलों में किसी बात की शुरुआत सर्वोच्च न्यायालय में हो। संविधान के अनुच्छेद 131 में इसकी चर्चा की गई है। मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय तीन तरीके के मामलों की सुनवाई करता है, जिसमें पहला आता है कि ऐसे विवाद जिनमें एक तरफ भारत सरकार हो और दूसरी तरफ एक या एक से अधिक राज्य सरकारें हों, और दूसरा आता है कि ऐसे विवाद जिनमें एक तरफ एक या एकाधिक राज्य हो या दूसरी तरफ एक या एक से अधिक राज्य। तीसरा आता है कि ऐसे विवाद जिनमें एक और भारत सरकार हो या एक या एक से अधिक राज्य हो या दूसरी ओर एकाधिक राज्य हो। अनुच्छेद 131 में संकेत दिया गया है कि मूल क्षेत्राधिकार के क्या क्या अपवाद होंगे, जैसे कि किसी भी नागरिक इस अनुच्छेद के तहत केंद्र या राज्य सरकार के विरुद्ध मुकदमा नहीं चला सकता, उसे केंद्र या राज्य सरकारों में इस अनुच्छेद के अंतर्गत मामले उठा सकते हैं। अनुच्छेद 131 के परंतु में बताया गया है कि संविधान के आरंभ में पहले की गई संधि, करार, सनद या ऐसे किसी भी अन्य लिखत से जुड़े मामले इसके अधीन नहीं उठाए गए हैं। अनुच्छेद दो सौ बासठ के अंतर्गत अंतर्राज्यीय जल आयोग को निर्दिष्ट मामला अनुच्छेद 131 का विषय नहीं है। अब आता है रिट अधिकारिता के बारे में कि संविधान के अनुच्छेद बत्तीस में सर्वोच्च न्यायालय को रिट अधिकारिता दी गई है, जिसके अंतर्गत नागरिकों को मूल अधिकारों की रक्षा करने के लिए पांच रिटों बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण, अधिकार परीक्षा सहित पांच प्रकार के रिटों के निर्देश और आदेश जारी करने की शक्ति है। अपीली अधिकारिता, जिसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय को सिविल एवं आपराधिक सभी तरह के मामलों में अपील का एक अंतिम न्यायालय है और सर्वोच्च न्यायालय में चार भागों में बांटा गया। संवैधानिक विषयों से जुड़ी अपीलें जो अनुच्छेद 132 के अंतर्गत हैं, सिविल विषयों से जुड़ी अपीलें 133 के अंतर्गत, आपराधिक मामलों से जुड़ी अपीलें जो हैं वह अपीलें 134 के अंतर्गत और विशेष अनुमति से दी जाने वाली अपीलें 136 के अंतर्गत होती हैं। संवैधानिक विषयों से जुड़ी अपीलें जो हैं वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 132 के अंतर्गत प्रावधान है, जिसमें किसी उच्च न्यायालय के किसी निर्णय, डिक्री या अंतिम आदेश से कोई ऐसा प्रश्न जुड़ा हो जो संविधान से संबद्ध विधि का सारवान प्रश्न है और उच्च न्यायालय इस आशय का प्रमाण दे देता है कि सर्वोच्च न्यायालय में उसकी अपील की जा सके और यह मामला सिविल भी हो सकता है, आपराधिक भी और अन्य भी। सिविल मामलों से जुड़ी अपीलों के बारे में कि अनुच्छेद 133 के तहत सर्वोच्च न्यायालय में कोई भी सिविल अपील तभी लाई जा सकती है जब तीन शर्तें पूरी करता हो। पहली तो आती है कि उस मामले में विधि का सार्वजनिक प्रश्न निहित हो, यानी कि सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ होना चाहिए। दूसरा कि वह प्रश्न सामान्य महत्व का हो जिसमें पक्षकारों के अलावा बहुत से अन्य व्यक्तियों या लंबित मामलों पर उसका प्रभाव पड़ने वाला हो। तीसरा, उच्च न्यायालय की राय में उसका प्रश्न निर्धारण सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया जाना आवश्यक हो। आपराधिक मामले से जुड़ी अपीलों में आता है कि इसमें दो तरीके की होती हैं। पहली की उच्च न्यायालय के प्रमाण पत्र के साथ हो, दूसरी आती है उच्च न्यायालय के प्रमाण पत्र के बिना हो। आपराधिक मामलों में अपील का एक दूसरा रास्ता भी खुला है। इसके लिए उच्च न्यायालय के प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि पीड़ित व्यक्ति को अधिकार है कि वह किसी विशिष्ट स्थितियों में अधिकारपूर्वक सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष अपील की याचिका दायर करे और मूल संविधान में ऐसी स्थितियां बताई गई हैं।
यदि सत्र न्यायालय ने किसी अभियुक्त की दोष मुक्ति का आदेश दिया है किंतु उच्च न्यायालय ने अपील की सुनवाई में दोष मुक्ति को आदेश दिया है तो वो इस पलटते हुए अभियुक्त को दोषी ठहराया गया है, मृत्युदंड का आदेश दिया हो। और यदि उच्च न्यायालय ने किसी अधीनस्थ न्यायालय में चल रहे किसी मामले में विचारण के पास उसको मंगवा लिया है तो उस मामले में अभियुक्त को दोषी ठहराते हुए मृत्युदंड का आदेश दिया हो और किसी किसी भी परिस्थिति में अधिकार के रूप में अपील नहीं की जा सकती। जैसे उदाहरण के तौर पर सत्र न्यायालय द्वारा दिए गए मृत्युदंड के आदेश को उच्च न्यायालय में बरकरार रखा गया हो, उम्र कैद में बदल दिया गया हो या अभियुक्त को निर्दोष घोषित कर दिया हो, इसके संदर्भ में होती है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौबीस चौंतीस के क्लॉज दो में संसद को शक्ति देता है कि वह आपराधिक मामलों में सर्वोच्च न्यायालय की अपील ग्रहण करने की अधिकारिता को बढ़ा सकता है, जिसमें अधिकारिता को सिर्फ बढ़ा ही नहीं कर सकता, कम भी कर सकता है। और इसे अधिनियम में सर्वोच्च न्यायालय की अधिकारिता का विस्तार किया गया है, जिसमें दो अन्य स्थितियों में पीड़ित पक्ष को प्रमाण पत्र के बिना सर्वोच्च न्यायालय में अपील करने का अधिकार दिया गया है, जिसमें यदि सत्र न्यायालय ने किसी अभियुक्त को दोष मुक्त किया हो किंतु उच्च न्यायालय ने अपील की सुनवाई में अभियुक्त को दोषी ठहराते हुए उम्र कैद में कम से कम दस वर्षों के कारावास की सजा दी गई हो। और यदि उच्च न्यायालय ने किसी अधीनस्थ न्यायालय से कोई मुकदमा अपने पास मंगवा लिया हो और उसे अभिमुक्त को यो दोषी ठहराते हुए उम्र कैद में कम से कम दस वर्षों के कारावास की सजा सुनाई हो। विशेष अनुमति की अपील के बारे में, जिसमें आता है कि अनुच्छेद 132 में संवैधानिक विषयों, अनुच्छेद 133 में सिविल मामलों और अनुच्छेद 134 में आपराधिक मामलों से जुड़ी अपीलों का प्रावधान है। और अनुच्छेद 136 का उद्देश्य उन विषयों पर अपील की शक्ति देता है जो या तो तीनों में से शामिल ना हो या कोई अन्य विशिष्ट परिस्थिति में बन गई हो, या इसका अर्थ होता है कि शक्ति सर्वोच्च न्यायालय के पास अपील ग्रहण करने की अवशिष्ट शक्ति के रूप में हो। सहकार सलाहकारी अधिकारिता के अंतर्गत के अनुच्छेद 143 में सर्वोच्च न्यायालय को सलाहकारी अधिकारिता दी गई। अनुच्छेद 143 के दो खंड हैं, जिसमें अनुच्छेद 143 के क्लॉज एक तथा अनुच्छेद 143 के क्लॉज दो में दोनों खंडों में राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय को सलाह मांगने की शक्ति देता है, किंतु दोनों ही विषय जो हैं वह अलग हैं। अनुच्छेद 143 के क्लॉज एक के अनुसार यदि किसी समय राष्ट्रपति को प्रतीत होता है कि वह विधि या तथ्य को कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हुआ है या उत्पन्न होने की संभावना है तो ऐसी प्रकृति या ऐसी व्यापक महत्व का है और उस पर सर्वोच्च न्यायालय की राय प्राप्त करना समीचीन होगा। फिर आता है केरल शिक्षा विधेयक उन्नीस सौ अंठावन के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया था कि अनुच्छेद 143 के अधीन दी गई राय सम्मान की योग्य है, किंतु बाध्यकारी नहीं है और वर्तमान में यही सिद्धांत माना जाता है। 143 के क्लोज 143 के क्लॉज दो के संबंध में सलाहकारी अधिकारिता दी गई है, जिसमें अनुच्छेद 131 के परंतुक में वर्णित किया गया है कि राष्ट्रपति उसे सर्वोच्च न्यायालय की राय जानने के लिए निर्दिष्ट करता है और सर्वोच्च न्यायालय विचार करने में अपनी राय देगा। और अनुच्छेद 131 के परंतुक में लिखा है कि इस संविधान में लागू होने के पहले किसी संधि, करार या किसी अन्य इंस्ट्रूमेंट से उत्पन्न विवादों के इस अनुच्छेद के तहत नहीं उठाया जाएगा।
अभिलेख न्यायालय की शक्तियाँ, जो कि अनुच्छेद एक सौ उनतीस में घोषणा की गई है कि सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा और उसे अपने अवमान के लिए दंड देने की शक्ति सहित ऐसे न्यायालय की सभी शक्तियाँ होंगी, जिसकी दो विशेषताएं हैं कि उसके सभी निर्णय, आदेश, निर्देश आदि स्थायी समितियाँ स्मृति में सुरक्षित रखे जाएंगे। अभिलेख न्यायालय की दूसरी विशेषता होगी कि उसे अवमान के लिए दंड देने की शक्ति होगी। अब आता है न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति, जो कि भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के पास अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की तरह न्यायिक पुनरावलोकन के अंतर्गत व्यापक शक्ति तो नहीं, किंतु कुछ मामलों में यह शक्ति प्राप्त है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में इस शक्ति का स्पष्ट वर्णन नहीं है, किंतु अनुच्छेद तेरह, बत्तीस, एक सौ बत्तीस और एक सौ तैंतीस में यह शक्ति को निगमित किया गया। सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा है, जिसे संसद किसी भी स्थिति में ना तो कम कर सकती है ना ही छीन सकती है। अब आता है अन्य शक्तियाँ एवं अधिकार हैं, जिसमें अपने निर्णय को पुनर्विचार करने और सुधारने की शक्ति, जो कि अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में सर्वोच्च न्यायालय को शक्ति देता है कि वह अपने निर्णयों और आदेशों को पुनरावलोकन कर सकता है और उन्हें बदल सकता है। और जिन याचिकाओं के तहत सर्वोच्च न्यायालय अपने निर्णयों का पुनरावलोकन करता है उन पर पुनर्विचार याचिका कहते हैं और ये याचिका निर्णय के तीस दिनों के भीतर ही दी जाती हैं। और पिछले कुछ समय में एक नई अवधारणा प्रचलित हुई थी, उपचारात्मक याचना या दोसहारी याचना, जो कि इसका प्रयोग वहाँ किया जाता है जहाँ पुनर्विचार याचिका खारिज हो जाती है, किंतु पीड़ित पक्ष किसी अति गंभीर आधार पर उपचार का निवेदन करना चाहता है। और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि सभी न्यायालयों पर आबद्धकारी होती है, जिसमें अनुच्छेद एक सौ इकतालीस में कहा गया है कि यह विधि जो होगी वह भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्धकारी होगी। पूर्ण न्याय करने की शक्ति, जो कि शक्ति की अनुच्छेद एक सौ बयालीस में की गई हो, जिसमें कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय ऐसी डिक्री पारित कर सकता है, आदेश दे सकेगा और उसके समक्ष किसी वाद या विषय में पूर्ण न्याय करने के लिए आवश्यक हो। मामलों को स्थानांतरण करने की शक्ति, जो कि सर्वोच्च न्यायालय के अनुच्छेद एक सौ उनतालीस के क्लॉज का के अंतर्गत दी गई है, जिसे बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा और चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कुछ परिवर्तन भी इसमें किए गए हैं। सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित नियम बनाने की शक्ति, जो कि अनुच्छेद एक सौ पैंतालीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय को शक्ति दी गई है कि वह अपनी प्रक्रिया आदि संबंधी नियम बना सकती है और इस संबंध में दो शर्तों का पालन जरूरी है। पहली तो ये कि राष्ट्रपति के अनुमोदन से ही बनाए जा सकते हैं, दूसरी ये संसद द्वारा निर्मित विधियों के विरुद्ध नहीं होनी चाहिए। अनुच्छेद एक सौ पैंतालीस के क्लॉज तीन में स्पष्ट है कि यदि किसी मामले में संविधान की व्याख्या का प्रश्न हो तो अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस के अधीन राष्ट्रपति द्वारा पूछे गए प्रश्न पर विचार करने के लिए प्रसंग में कम से कम पाँच न्यायाधीशों की पीठ बैठेगी और इसमें पाँच या अधिक न्यायाधीशों की पीठ को संविधान पीठ भी कहा जाएगा। न्यायिक अधीक्षण की शक्ति जो होती है वह सर्वोच्च न्यायालय के देश के सभी न्यायालयों, पंचाटों आदि का न्यायिक अधीक्षण करने की शक्ति दी गई और अनुच्छेद एक सौ चवालीस में यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि भारत के राज्य क्षेत्र में सभी सिविल और न्यायिक प्राधिकरण सर्वोच्च न्यायालय की सहायता का कार्य करेंगे। तथा फिर आता है संविधान की व्याख्या संबंधी शक्ति, जो कि सर्वोच्च न्यायालय को संविधान की व्याख्या का अंतिम में पूर्ण अधिकार है, जो उसे अनुच्छेद एक तेरह, एक सौ बत्तीस और एक सौ तैंतीस के तहत प्राप्त है।
निर्वाचन से जुड़े विवाद की शक्ति, जो कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में यदि कोई विवाद होता है तो उसका निपटान करने की शक्ति फिर सर्वोच्च न्यायालय के पास होगी। सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियों में वृद्धि अनुच्छेद 138 के अनुसार संसद राज्य सूची के विषय में सर्वोच्च न्यायालय को अतिरिक्त अधिकारता देने के लिए विधि पारित कर सकती हो। अनुच्छेद एक सौ उनतालीस में संसद को शक्ति दी गई है कि सर्वोच्च न्यायालय की रिट अधिकारिता का विस्तार करे और अनुच्छेद 140 के अंतर्गत कहा गया है कि संसद विधि द्वारा सर्वोच्च न्यायालय को ऐसी आनुपातिक या आनुषांगिक शक्तियाँ दे सकती है जो सर्वोच्च न्यायालय को दी गई शक्तियों या अधिकारिताओं को प्रभावी बनाने के लिए होती है। और अनुच्छेद 134 के क्लॉज दो में संसद आपराधिक अपीलों के मामले में सर्वोच्च न्यायालय की अधिकारिता को बढ़ा सकती है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देखा जाए तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन उच्च न्यायालय के सभी प्रशासनिक खर्चों के अनुच्छेद 146 के तहत भारत की संचित निधि पर भारत व्यय घोषित होते हैं, जिसका अर्थ होता है कि संसद इन खर्चों को बहस तो कर सकती है लेकिन मतदान नहीं कर सकती। अनुच्छेद 121 में कहा गया है कि उच्चतम न्यायालय या किसी उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश द्वारा अपने किसी कार्य के निर्वहन के संबंध में किए गए आचरण पर संसद बहस नहीं करेगी और जब किसी न्यायाधीश को हटाए जाने की प्रक्रिया चल रही है तो ऐसी बहस की जा सकेगी। और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए नियम है कि ये सेवानिवृत्ति के बाद भारत के किसी भी न्यायालय या अधिकरण में वकालत नहीं कर सकती। अनुच्छेद 146 में अंतर्गत भारत के मुख्य न्यायाधीश को शक्ति दी गई है कि वह सर्वोच्च न्यायालय के अधिकारियों व सेवकों को नियुक्त करे। तो यहाँ पर आपका सर्वोच्च न्यायालय से रिलेटेड जो टॉपिक था वह फिनिश होता है। अब आता है इसमें अध्याय पाँच, जो कि भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक से है, जो कि अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन तक को कवर करता है। इसी के साथ ही हमारा अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक के अनुच्छेद फिनिश हो जाएंगे। भारत के संविधान के अनुच्छेद 148 में कहा गया है कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के स्वतंत्र पद की व्याख्या की गई है। महालेखा परीक्षक को कहा गया है कि यह भारतीय लेखा परीक्षक और लेखा विभाग का मुखिया होता है। इसके नियुक्ति एवं कार्यकाल नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है और इसका कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो, या राष्ट्रपति के नाम पर किसी भी समय उसको त्यागपत्र दे सकता है और राष्ट्रपति द्वारा उसे उसी तरह हटाया जा सकता है जिस तरीके से उच्चतम न्यायालय के राष्ट्र के राष्ट्र न्यायालय के को राष्ट्रपति को हटाया जाता है। तो इस तरीके से उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। तो इसी तरीके की प्रक्रिया इनके संदर्भ में होती है। वेतन जो होते हैं संसद द्वारा निर्धारित होते हैं और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर वेतन मिलते हैं। कार्य एवं शक्तियों के संदर्भ में देखा जाए तो अनुच्छेद एक सौ उनचास में कहा गया है कि संसद को यह अधिकार देता है कि वह केंद्र या राज्य या किसी अन्य प्राधिकरण या संस्था में महालेखा से जुड़े लेखा मामलों को व्यवस्थापित करे और यह भारत की संचित निधि और राज्य प्रत्येक राज्य की संचित निधि और पर प्रत्येक संघ शासित तथा विधानसभा हो, ये सभी व्यय संबंधी लेखाओं का लेखा परीक्षा करता है। अनुच्छेद 150 के अंतर्गत संघ एवं राज्यों के लेखाओं के ऐसे प्रारूप रखे जाएंगे जो राष्ट्रपति भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की सलाह पर विहित करता है। और अनुच्छेद एक सौ में संपरीक्षा संबंधी प्रतिवेदन दिए गए हैं, जो कि भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के संघ के लेखाओं संबंधी प्रतिवेदनों को राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा और उनको संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखा जाएगा। इसी तरीके से राज्यों के लेखाओं संबंधी प्रतिवेदन को भी राज्य के राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा और राज्य के विधानमंडल में राज्यपाल के द्वारा इसको प्रस्तुत किया जाएगा। तो इस तरीके से अनुच्छेद 148, 150 और एक सौ इक्यावन में भारत के नियंत्रक एवं लेखा परीक्षक के संदर्भ में आता है। यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश होता है। टॉपिक फिनिश के साथ साथ आपका जो पांचवा पार्ट था वो फिनिश होता है, जिसके अंतर्गत आपके राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और आपका न्याय न्यायवादी संसद, उच्चतम न्यायालय, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के टॉपिक को फिनिश किया। नेक्स्ट जो क्लास होगी आपके पार्ट सिक्स को लेकर होगी, जहां पर आपके पार्ट सिक्स के अंतर्गत ये अभी आपके राज्यों संघ के क्षेत्रों को कवर किया गया, उसमें राज्य के इसी तरीके से प्रत्येक टॉपिक को कवर किया जाएगा। आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।